तीन अंक की संख्याओं का गुणनखंड विधि से एलसीएम करेंगे। देखिए इसमें थोड़ा लोचा है भैया, गुणनखंड विधि से तीन अंक की संख्याओं का एलसीएम में थोड़ा मतलब चीज समझने वाली है, ठीक है। जो मैंने क्वेश्चन दिया है, क्या ये क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे? आंसर कितना आएगा मैं बता रहा हूं, फैक्टर मेथड से, ठीक है, गुणनखंड विधि से। वैसे तो लगभग हर किसी को आता होगा, लेकिन फिर भी बताना हमारा दायित्व तो है, तो मैं बता रहा हूँ। सबसे पहले एट का फैक्टर करेंगे, फिर सिक्सटीन का करेंगे, फिर ट्वेंटी फोर का करेंगे। एट के फैक्टर आप करोगे तो कितना हो जाएगा, दो दूना चार दूना आठ, क्लियर। फिर साथियों इसी तरह से हम सिक्सटीन का फैक्टर करेंगे, आप सबको मालूम होगा। अच्छा, जितने लोगों को फैक्टर यानी कि गुणनखंड करना नहीं आता है वो कमेंट करके बता दें कि हाँ मुझे नहीं आता है गुणनखंड। ये जो मैं लिख रहा हूँ क्या आप लोग समझ रहे हैं कि नहीं, बताइएगा, ठीक है। इसमें आगे बढ़ें तो दो दूना चार दूना आठ और त्रिक चौबीस। साथियों इसमें करते क्या है पता है, जो लोग चौबीस बता रहे हैं उनका गलत है। एलसीएम वो छोटी से छोटी संख्या होती है जो दी गई इन सभी संख्याओं से पूर्णतः विभाज्य हो जाए। तो जो लोग 24 बोल रहे हैं, क्या 16 से 24 कटेगा? नहीं कटेगा। तो साथियों क्या करेंगे, पेयर बनाएंगे। देखिए पेयर तीनों में आ रहे हैं ना मैच, तीनों में जरूरी नहीं होता है, कम से कम दो में बनने चाहिए। पेयर हमेशा दो का ही बनता है, तीन का पेयर नहीं बनता है, ठीक है। पूजा मौर्य ये रोज चलती है, रोज तीन हुआ ना। ये भी देखिए आपस में सब मिल रहे हैं, इसमें ज्यादा कुछ गड़बड़ है नहीं। तो सभी जितने भी मैच करते हुए जोड़े हैं आप देखो तो तीन बार है ना। <clears throat> एक एक लिखते हैं, एक जोड़ा से, एक जोड़ा से एक का, एक ठोरे से एक का। जैसे किसी के यहाँ निमंत्रण मिलता है ना, बहुत ज्यादा क्लोज नहीं है तो उसके यहाँ एक के लोग जाते हैं, ऐसा नहीं कि कुल घर है घर बैठे चले जाओ, नहीं। <clears throat> समझ रहे हो ना। अब जो नहीं जोड़ा जिनका बना भाई, जो अकेले हैं आप लोग जैसे, उनको भी यहाँ शामिल कर लेते हैं। हाँ, जैसे ये दो और ये तीन, अब सबका गुणा कर लीजिए बस, मल्टीपल दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और सोलह तीन अड़तालीस, फाइनल में कितना आ गया फोर्टी एट। बताइए समझ में आया सभी को? नीलम यादव, आरती चौधरी, हिमांशी सैनी, सुप्रिया, कौशल्या मौर्य।
आया समझ में ना? ठीक है। हाँ, एक लोग को दावत बोलते हैं, चलो ठीक है, दावत है समझ लो। अब चलिए आगे बताइए, 48, 72 और मान लेते हैं कि एक 24 भी है, मतलब यहाँ पे कुछ समझ रहे हो आप लोग? कुछ अलग है भैया यहाँ पे। 16 भी ले लो, चलो आसान रहेगा। इनका एलसीएम बताइए, संख्याएं ढेर सारी हैं। हम्म, ये सब कोरोना की वृद्धि वाले हैं, कोरोना काल में इतना ज्यादा बढ़ गए हैं, बताओ क्या होगा इसका। हम्म, कुछ लोग नहीं समझ पा रहे होंगे, लेकिन उसको देखिए अब क्या आएगा। ये भी बहुत आसान है। इसमें अगर मैं आपको तरीका बताऊं, अगर आप कंपटीशन में या कहीं वैसे आंसर देना चाहते हैं तो इसमें आपको हल करना ही नहीं है, कॉपी पेन नहीं उठानी है, आप इसको देख करके आंसर बता देंगे। बताएं कैसे? देखिए एलसीएम वो संख्या होती है जो दी गई सभी संख्याओं से प्यार से डिवाइड हो जाए। प्यार से का मतलब कि शेषफल जीरो आ जाए, हाँ, और अगर शेषफल बच रहा है तो मतलब ये मान लो कि वो प्यार से डिवाइड नहीं हो रही है, क्योंकि उसमें कुछ शेष बच जा रहा है। तो अगर आप यहाँ देखो सब कट जाए, मतलब ऐसी संख्या जो सबसे कट जाए, सॉरी सब नहीं, सबसे कट जाए। अगर आप देखो 72 हो जाएगा क्या? नहीं, इसका कुछ बड़ा आएगा, मुझे लग रहा है इसका कुछ बड़ा आएगा। अगर मैं इस पर 36 कर दूं, 36, आप समझना मैं जो लाना चाहता था वही आना चाहिए। हम्म, इस पर 18 कर दूं, अब बताइए कितना आएगा। ये थोड़ा मैं और आसान कर दिया क्योंकि मैं आसान ही बताना चाहता हूं पहले। आशीष पटेल, हाँ चलती है, रोज चलती है, डेली दौड़ती है। कितना है? आ, कुछ छात्र तो बता रहे थे कि 144, कुछ 432, आ, जो भी है फिलहाल के लिए। आइए एक और हम इधर साइड में ट्राई करते हैं। अगर यहाँ पर 12 है, यहाँ पर 18 है, यहाँ पर 20 है और यहाँ पर 24 है, इसका क्या आएगा? हम्म, देखिए यहाँ तक मुझे लग रहा है कि 72 सभी से डिवाइड है। 72 बहुत अच्छे, प्रियंका ठाकुर का सबसे पहला जवाब आया है और सही है, क्योंकि 72 36 से भी कट जाएगा, 72 खुद से तो कटेगा ही। हाँ, जैसे देखते हैं ना जो नेता लोग चुनाव में खड़े होते हैं ना, वो अपना वोट खुद ही देते हैं।
ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर से ये सेवेंटी टू कट जाएगा, एटीन से भी कट जाएगा, यानी अब सेवेंटी टू होगा। क्या होगा? सेवेंटी टू होगा। कहने का मतलब एलसीएम वो संख्या है जो दी गई सभी संख्याओं से पूरी तरह कट जाए, सभी संख्याओं से। समझ में आया? अगर इनको हम नियम से हल कर देते हैं तो नियम यही कहता है, इनको लिखो पहले लाइन में बैठाओ ऐसे, हम्म, नियम से कर लो। चलो इनके फैक्टर करिए, दो दूना चार दूना आठ। भाई देखो छत्तीस में दो से भाग करेंगे अठारह आएगा, आएगा ना? फिर दो से भाग करेंगे नौ आएगा, और नौ में फिर तीन से करेंगे, दो दूना चार, तीन बारह, तीन छत्तीस, ऐसे बनेगा। जिनको फैक्टर करना नहीं आता है, गुणनखंड करना नहीं आता, बता देंगे, ठीक है। और हाँ, इसमें जो लोग आ, वो जॉब वाले हैं और मार डंडा किए हैं व्हाट्सएप पे और फ़ोन कर करके, उनसे निवेदन है कि अपना रिज्यूम भेज दीजिए, परेशान मत रहिए, थोड़ा सांस लेने की फुर्सत दीजिए, ठीक है। चलिए तो फिर इसको भी दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, मुझे नहीं लगता ऐसे आएगा। देखिए बहत्तर को दो से काटेंगे तो पहली बार कितना बचेगा? छत्तीस। फिर दोबारा दो से काटेंगे कितना बचेगा? छत्तीस का आधा करोगे अठारह, फिर दो से काटेंगे कितना बचेगा? नौ, और फिर तीन से कटेगा, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, चौबीस तीन बहत्तर। समझ में आ रहा है ना? हम्म, गौतम पटेल कह रहे हैं तीन सौ साठ आ रहा है, और निधि वर्मा का भी आ गया, सुप्रिया का नहीं आया है क्योंकि ये पढ़ नहीं रही आज। हम्म, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, दो तिहाई छः त्रिक अट्ठारह, ठीक है। मैंने फैक्टर कर लिए, कुछ लोग सोच रहे होंगे बहुत टाइम लग रहा है, चलो जल्दी करते हैं। ये देखो पेयर बना दिया मैंने, चार नंबर है। पेयर का मतलब अगर मिनिमम दो मैच कर रहे हैं तब भी हम पेयर बनाएंगे, ऐसा नहीं कि चार लोग का जोड़ी बनती है, नहीं, जोड़ी दुइये की बनती है। अब संयोग बस अगर यहाँ पे माहौल है ज़्यादा है तो अलग बात है और अच्छी बात है। तो यहाँ पर देखिए चार का पेयर था, मैंने बना दिया। कुछ पहले डाउट होता था, कुछ लोगों को होता है कि भैया जब अगर चारों में जो गिनती रहेगी उसी को कॉमन लेंगे, उसी को घेरेंगे, नहीं, मिनिमम दो में होना चाहिए बस। तो ये देखो ये दो भी इसमें दोनों में है, जो जो अगर दो में भी मिल रहा है उनको घेर देंगे। ये तीन देखो सब में है, इसमें भी है, हाँ, और देखो देखते जाओ, आ, ये तीन और ये तीन भी बच रहा है, सबको घेर दीजिए, यानी सबकी जोड़ी बन गई।
भैया कुछ कंफ्यूज तो नहीं हो रहा है इसमें? कंफ्यूज होगा आप, आप कंफ्यूज होगा, लेकिन यहाँ पर हमें समझ के चलना पड़ेगा। आइए सुनते हैं। देखिए यहाँ पे लिखेंगे एलसीएम। पहले तो ये देखो वो गिनती जो चारों में कॉमन थी सभी में, तो ये टू का पेयर सभी में बना था, मैंने इसको ले लिया। अब ये देखो जो कम से कम तीन में पेयर था वो ये टू का पेयर था, देखो तीन में था कम से कम, ये मिनिमम तीन में था, तो एक टू मैंने और ले लिया। अब देखो जो सिर्फ दो में था, सिर्फ दो में, ए भाई एक मिनट, अच्छा चलो दो को ही ले लेते हैं, अभी सिर्फ दो को मैच कर रहे हैं, तीन से मतलब नहीं है। तो ये दो तो सब में था चारों नंबर में, दूसरा वाला दो तीन में था, ठीक है। अब ये दोनों दो केवल दो में ही कॉमन थे, नीचे ऊपर नहीं थे ना, तो एक दो हम इसको भी ले लिए। और भैया कोई दो था ऐसा कहीं? टू का ये पेयर बना था, एक ये बना था, एक ये बना था, टू का हिसाब हो गया। अब थ्री में आओ तो थ्री का एक पेयर तो बना था जो सब में था, कोई भी एक मान लो, क्योंकि यहाँ पे देखो है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो एक तो थ्री सब में था। क्लियर। अब मान लेते हैं हम आ, सब में मिलने वाला जो थ्री था वो ये था, ये लो, ठीक है, क्लियर। तो साथियों इसके इतना सब हो जाने के बाद अभी तो यहाँ एक थ्री वैसे भी बच रहा है अकेला, उसको भी लिखा ही जाएगा फिलहाल। आ, एक थ्री यहाँ बच रहा था, हाँ ध्यान दो, और एक थ्री ये बच रहा था, तो एक तो ये भी थ्री उतर जाएगा और एक ये उतर जाएगा। समझ में आया ना? हाँ आया समझ में? पूनम यादव पहला दिन है, अच्छी बात है, दूसरा दिन भी कल आएगा, आप पढ़ते रहिए। दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस, चौबीस तिया बहत्तर, बहत्तर को तीन से गुणा कर दीजिए, तीन दूना छः, तीन सते इक्कीस, इक्कीस छः, इक्कीस छः कितना होगा? इक्कीस अच्छा सत्ताईस, दो सौ छिहत्तर आ रहा हमारे में तो भैया। क्यों क्या हो रहा था? एलसीएम निकाल रहे थे ना हम लोग, क्यों भाई कुछ गड़बड़ हो गया क्या इसमें? एक मिनट एक मिनट, इसका तो एलसीएम सेवेंटी टू आना था, सेवेंटी टू आना था यार, बहत्तर आना था ना एलसीएम। इसीलिए बोल रहे थे कि जो गुणनखंड विधि है इसमें बड़ा डिसमिस हो जाता है, गुणनखंड विधि में गड़बड़ हो जाता है। इसमें चार अंक है ना, एक से अधिक ढेर सारे अंक है ना, ये सब गड़बड़ हो गया। अब कुछ लोग कहे होंगे ये तो आ ही नहीं रहा है, आ ही नहीं रहा है, हमारा दिमाग सही नहीं है आज कि कुछ तो गड़बड़ है। सेवेंटी टू आएगा ये पक्का पता है पहले से ही, सेवेंटी टू आएगा क्योंकि सेवेंटी टू जो है सभी से कट रहा है ना, सेवेंटी टू आएगा। देखते हैं कैसे आता है। देखिए एक तो ये दो उतर जाएगा, एक मिनट एक मिनट रुके रहिए, हमें लगता है गुणनखंड में भी कहीं गड़बड़ था क्या? दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस तीन बहत्तर। अभी देखिए कुछ लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये सब क्या हो रहा है। एक मिनट रुको, मैं इसको पहले भाग विधि से करके दिखा देता हूँ, फिर गुणनखंड विधि में झल्लाऊंगा, नहीं तो आप लोग कुछ लोग भागने लगेंगे, कहेंगे ये तो गड़बड़ हो रहा है, ये तो आ ही नहीं रहा है। हम्म, आएगा तो बहत्तर ही आएगा, ये तो पक्का पता है बहत्तर आएगा। आइए मैं यहाँ पर भाग विधि वाले में पहले बता देता हूँ, फिर वो भी बता दूंगा अभी। अठारह चौबीस छत्तीस बहत्तर, इनको थोड़ा सीरियल से लिख लिया हूँ, ठीक है। सेवेंटी टू आएगा, ये पक्का है, कहीं जाना नहीं, अभी वो भी बता दूंगा मैं, पहले सेवेंटी टू दिखा दूं भाग विधि से तब। साथियों पहले दो से काटेंगे, दो नौ अट्ठारह, ये अट्ठारह। आज ना शाम से ही कुछ डिस्टर्ब है, मुझे पहले भी डाउट था ऐसा कुछ होने वाला है। दो छंग बारह, दो नौ अट्ठारह, ये अट्ठारह। देखो यहाँ भी गड़बड़ हो सकता है कहीं, क्योंकि डिस्टर्ब है, लंबा डिस्टर्ब है। हम्म, चलो तो फिर दो से काटोगे, दो तिहाई छः, नौ, दो नौ अट्ठारह। अब देखो तीन से तीन त्रिका नौ, एक, तीन त्रिका नौ, तीन त्रिका नौ, फिर तीन। देखिए सबका मल्टीपल कर लेंगे, यही एलसीएम है। ये दो गुणा दो गुणा दो और तीन है दो बार, दो दूना चार दूना आठ त्रिक चौबीस तीन बहत्तर। देखिए आ गया ना, मैंने बताया था कि सेवेंटी टू आएगा ना, समझ में आया ना। ये क्या है, भाग विधि है। वो गुणनखंड विधि में क्या है, फैक्टर वैक्टर करने में कहीं इधर उधर हो गया था, क्योंकि सब डिसमिस लिखा गया था नीचे ऊपर इधर उधर करके ना, तो सिस्टमेटिक नहीं था, इस वजह से वो जोड़ा बनाने में गड़बड़ हो गया था, ठीक है। तो लिख लीजिए, लिख लीजिए, हो गया। आगे बढ़े, चलिए अब इसको फिर से बताइए, गुणनखंड विधि वाला बताऊं कि ना बताऊं, क्या कह रहे हो आप लोग, बताऊं कि ना बताऊं? हम्म, रिवीजन ही तो हो रहा है, वैसे तो मैं रेगुलर में सब बताया ही हूँ, इसमें मैं बता दे रहा हूँ, सुन लीजिए आप लोग, अगर ढंग से लिखेंगे तो फिर से आ जाएगा। पहले जो सभी में कॉमन है उनको लिखते हैं, फिर जो तीन में या दो में कम से कम कॉमन है उनको भी लिख लेते हैं, और एक एक जोड़े से एक एक निकालते हैं नंबर, बस यही करते हैं, ठीक है। बाकी छोड़िए, कर लीजिएगा। आगे अगर मैं कुछ दशमलव वाले क्वेश्चन करवा देता हूँ।
नहीं नहीं आएगा आएगा, जैसे मैंने अभी बताया था, अभी एक दो का बताया तो था स्टार्टिंग में तीन गिनती वाले में, वैसे ही होगा, ठीक है। हाँ तो अब ये बताइए, zero point zero three into zero point zero zero one into zero point four five, इसका मल्टीपल करेंगे कितना आएगा? गुणा करके बताइए, बता देंगे, सब बता देंगे, सब्र रखिए थोड़ा, बताइए कितना आएगा। चलिए बताइए कितना आएगा, कोशिश करिए और बताइए। आज कुछ प्रॉब्लम है। हाँ इतनी बड़ी तो क्वेश्चन नहीं आती एग्जाम में, नहीं इतनी बड़ी क्वेश्चन तो नहीं आती परीक्षा में जो अभी दिया था, लेकिन मैं आपको सिखा रहा हूं तो मेरा मतलब है कि आप सब सीख जाइए, बाकी तो दो गिनती से ज़्यादा नहीं आता है, तीन चार का नहीं आता है। इनको आप लोग करिए और बताइए कितना आएगा। फ़र्स्ट सेमेस्टर में आपने वेरिएबल्स भी पढ़ा है ना, वेरिएबल्स भी पढ़ा है, तो ये बताइए यक्स का square upon two into x का power four into one upon x का पावर सिक्स इंटू ट्वेल्व, इसको अगर हल करेंगे तो क्या आएगा? नूरगुल इंग्लिश का क्लास अभी नहीं चल रहा है, चलेगा तो आपको सूचित किया जाएगा, आप चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, जल्दी ही क्लास चलेगी, ठीक है। सपना सिंह सीटेट के लिए आप PVR study ऐप में जा कर के ले सकती हैं। बाकी होली बात तेईस मार्च से हो सकता है कि आपकी सीटेट के लिए भी मैथ की क्लास आ जाएगी, ठीक है। हाँ सुप्रिया जी का आंसर आ गया इसमें वाले का, निधि वर्मा का भी आ गया है, और कोई किसी का भैया कौशल्या का आ गया, और वंशिका कुशवाहा, ठीक है। कोशिश करिए, ये दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है और अच्छे भी हैं, सुंदर भी हैं। फोर एक्स का power minus five into x का पावर फाइव, इसका मान कितना आएगा भैया? हम्म और तीन बटा पाँच यक्स का power five into x into one upon x का power six into five five fifty five.
बताइए कितना आएगा, जरा कोशिश करिए, मैं बता रहा हूँ, एक तरफ से मैं बताऊंगा, सब बताऊंगा, टेंशन मत लीजिएगा। कोर्स तो आपका बत्तीस नंबर क्लास में खत्म हो गया है, बत्तीस नंबर क्लास तक कोर्स खत्म हो गया है। तैंतीस नंबर से जितनी भी क्लास आगे चल रही सब में रिवीजन हो रहा है, सब में रिवीजन हो रहा है। सारी क्लासें प्लेलिस्ट में पड़ी हैं, नीचे दिए गए नंबर को जरूर नोट कर लीजिए, अपनी मोबाइल में PVR study नाम से सेव करके रखिए। क्लास नहीं मिलती है, कोई मुसीबत होती है क्लास से संबंधित तो निसंकोच संपर्क करिए व्हाट्सएप पे। इसमें देखिए तीन है, इसमें वन है, इसमें फोर फाइव है ना। अगर हम बिना दशमलव के देखें तो ये तीन है, ये एक है, ये फोर्टी फाइव है। तो सबसे पहले हम बिना दशमलव का गुणा कर लेते हैं, तो तीन पचे पंद्रह हासिल एक, तीन चौक बारह, एक तेरह, एक सौ पैंतीस आएगा। कितना आएगा? वन थर्टी फाइव ना। तो साथियों ये वन थर्टी फाइव लिख दिया जाता है। क्लियर? यहाँ पर दो अंक पर पॉइंट है, यहाँ पर तीन अंक पर है और यहाँ पर भी दो अंक पर है। तो दो दो चार तीन सात, सात अंक पर दशमलव के लिए साथियों यहाँ पर तीन अंक है ना, तीन अंक है तो हम इसमें चार ठी आगे जीरो बढ़ा लेते हैं, ये यहाँ पे दशमलव लग जाएगा, बस ये आंसर आ जाएगा। इसके पहले भी एक जीरो बढ़ा देते हैं जिससे कि ये थोड़ा सा सुंदर लगे। समझ में आया ना? हम्म, सबको समझ में आया? तो फटाफट सभी साथी जल्दी से सेशन को लाइक कर दीजिए, देर मत करिए। आपकी भी अपनी जिम्मेदारियां होती हैं कि आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें और लाइक किया करें। अगर आपके पास दो मोबाइल है, आपके यहाँ वाईफाई लगा है, ब्रॉडबैंड है, इंटरनेट की समस्या नहीं है, अगल बगल में एक आध मोबाइल पड़ा है, कोनो सो रहा मुँह फैला के, तो उसके में भी चला दीजिए। जितने ज़्यादा लोग देखेंगे उतना अच्छा रहेगा हमारे लिए और आपके लिए भी, ठीक है। तो ये जरूर करें आप लोग जिसके पास चांस है। आइए अब इनको कर लेते हैं। देखिए आपको पता है कि जो ये नंबर यहाँ पर दिख रहे हैं इनको क्या बोलते हैं भैया? वेरिएबल बोलते हैं ना। तो साथियों जो वेरिएबल्स होते हैं आपको पता है, कहते हैं गुणा करने पर इनकी घातें जुड़ जाती हैं। हम्म, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं ना। इनको आपस में मल्टीपल करेंगे तो इनकी जो पावर है आपस में ऐड हो जाएंगी। तो ये फोर यक्स का पावर माइनस का फाइव और ये एक्स का पावर जो फाइव है वो इसमें जुड़ जाएगा। तो साथियों प्लस माइनस क्या होगा? जीरो हो जाएगा, यानी फोर यक्स का पावर जीरो। क्या आप जानते हो यक्स का पावर जीरो का वैल्यू कितना आएगा? बोलो जीरो होगा कि यक्स होगा? यक्स की पावर जीरो का मान क्या होगा? क्या होगा बताओ। देखिए मैं बता दूं, अगर कोई भी वेरिएबल है, चाहे ए है, बी है, सी है, डी है, Y, Z, X, P, Q, छब्बीस लेटर जो होते हैं ना, कोई भी है, हमेशा उसमें अगर वेरिएबल की घात जीरो है तो उसका मान एक होता है। क्या होता है? एक होता है, वन होता है।
तो क्या होगा, इसका मान जब वन हो जाएगा भैया चाचा, तो ये four into one equal four answer आएगा। जो फोर एक्स बता रहा कोई ना, उसका गलत है, फोर एक्स नहीं होगा, ये गलत है, थोड़ा सुधर जाइए, संभल जाइए थोड़ा सा। हाँ आगे बढ़ा जाए तो ये भी हो गया, इसको भी मिटा देते हैं। लिख लीजिए जल्दी से, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं सामने से गुमशुदा हो जाता हूँ साइड में। चलो हो गया, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मेरी भी थोड़ी फोटो आ जानी चाहिए टेढ़ी मेढ़ी। आया आजकल फोटो का चलन है इस देश में, इसलिए मैंने अपना भी फोटो खिंचाया। चलो अब पता नहीं कौन खींचा कि नहीं खींचा। चलिए ये हो गया। अब इसमें आते हैं, इसमें देखिए तो कई तरह के लोग हैं इसमें। आ, यक यक्स अगर आप देखो तो ऊपर भी है नीचे भी है। हाँ जितने लोग ऊपर उठते हैं ना उनको लोग टांग पकड़ के नीचे खींचते हैं, लेकिन कोई ऊपर नहीं बढ़ाता किसी को। हम्म तो वैसे यहाँ पर कुछ है, तीन बटा पाँच को ऐसे लिख लीजिए, इंटू यक्स का पावर फाइव, यहाँ पर वन है ना, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं तो ये जुड़ जाएगा, क्लियर। और इंटू ये नीचे वाला जो है वन अपान यक्स का पावर सिक्स ऐसे ही रहेगा, ठीक है। इंटू कितना आएगा, फिफ्टी फाइव, क्लियर। हम्म नहीं नहीं फोटो मत लीजिए, रहने दीजिए। तीन बटा पाँच इंटू यक्स का पावर छः इंटू वन अपान यक्स का पावर छः, और फिर इंटू कितना आएगा, फिफ्टी फाइव यानी पचपन, क्लियर। अब देखो यक्स का ये छः है, यक्स का ये छः है, ये अंश में है, ये हर में है, ये आपस में कटमर जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। अब भैया देखो ये भी हर में है, ये अंश में है, ये भी कट जाएगा, तो पाँच ग्यारह आएगा, यानी ग्यारह तीन तैंतीस, थर्टी थ्री आएगा, थर्टी थ्री आएगा। हम्म हम्म बंदर जैसे लग रहे हैं, अब क्या करें, बंदर जैसे ही पैदा हुए हैं तो क्या करें। कुछ लोग तो होता है वो भले बंदर बंदरनी जैसे दिखे, लेकिन वो इतना मतलब मेकअप वेकअप लगा के ना ऐसा लगता है कि ये डायरेक्ट अभी उतरे हैं। अब पता नहीं क्या क्या पोता जाता है। कभी जाके देखिए आप ब्यूटी पार्लर के अंदर, ऐसे लगता है कि हाँ भूत को इंसान बनाने में लगे हैं लोग। अब कुछ लोग गरियाएंगे मुझे पता है।
इसको कर लेंगे आप लोग। हम्म, अभी कौन कह रहा था कि जल्दी जल्दी पढ़ाइए, जल्दी जल्दी पढ़ाइए। देखो भैया, जिनको जल्दी थी वो चले गए। हम्म, यही तो मेरी आदत खराब है, मैं जल्दी नहीं पढ़ाता हूँ, मैं बहुत आराम आराम से, प्यार प्यार से, धीरे धीरे पढ़ाता हूँ। देखिए मजा आने लगी ना। हम्म, इनमें भी ऐसे ही कुछ है, इसमें भी बहुत सारे जो नंबर हैं एक दूसरे से सिंप्लीफाई हो जाएंगे, कट जाएंगे। देखिए कैसे। ए भाई रुक जा भाई, भागना यार। साथियों अगर इसको आप देखिए तो दो से ये कट जाएगा तो दो छंग बारह। भाई मुंह ना बनाओ, इधर देखे भी जाओ साथ साथ में। हाँ, और फिर ये आपस में मल्टीपल होंगे, गुणा करने पर घातें जुड़ जाती हैं। मैंने कहा था ना, जब लोग स्कूल कॉलेज में पढ़ते हैं, कहीं कंपनी में जॉब करते हैं, कहीं भी कुछ करते हैं, अगर वहां पर दो लोग ऐसे होते हैं जिनकी बात व्यवहार मिलती जुलती है, हाँ, कुछ देखने में शक्ल वगैरह अच्छी लग रही तो उनमें दोस्ती हो जाती है। फिर दोस्ती किस में बदल जाती है आप लोग बताओ, मतलब समझ रहे हो? फिर दर्द दिलों के कम हो जाते और मैं और तुम अगर हम हो जाते, तो फिर ये हम हो जाते हैं। कहने का हमारा ये मतलब है कि यहाँ पर ये दो वेरिएबल्स अगर सेम हैं, मतलब दोनों एक हैं, जैसे अगर यक्स हैं तो यक्स हैं, वाई हैं तो वाई हैं, और उनकी घातें भी बराबर हैं, उनकी घातें भी बराबर हैं, तो वो जुड़ के एक बन जाते हैं। यानी रहते तो पहले दो हैं, जैसे मैंने कहा नहीं, मैं और तुम मिलके क्या हो गए, हम हो गए। देखो ये कितने समझदार हैं, सब बता रहे हैं प्यार में, प्यार में, प्यार में, मतलब कितने समझदार हो। अभी जो मैं कल पढ़ाया था अगर वो पूछ लें तो नहीं बता पाएंगे, उसको नहीं जानते हैं। चलो आओ, ठीक है, अच्छी बात है, जानना चाहिए। तो ये घात दो है, ये कितना है, चार है, तो ये जुड़ जाएगा, ठीक है। अब ये जो दो जगह थे ना, ये एक जगह आ जाएंगे, एक में हो गए। और ये इंटू वन अपान यक्स का पावर सिक्स ऐसे ही लिख दिया जाएगा, ठीक है। सबको पता है, कोई ऐसा है नहीं जिसे ना पता हो। और ये कितना बच रहा है, छः। फाइनल में ये यक्स का पावर सिक्स हो जाएगा इंटू वन अपान यक्स का पावर सिक्स, और ये छः वैसे ही बच रहा था। ये एक्चुअली क्या होता है ना भैया, इनका रियल में समझ लीजिए, बाकी तो मैं काट तो सकता हूँ इनको, अगर काट दूं तो अलग बात है। हम्म, इनका मतलब ये होता है कि ये यक्स का पावर, ए भाई इधर आजा, इधर आजा, जैसे वन अपान यक्स का पावर टू लिखा है ना, तो इसको हम इतना लिख सकते हैं, जानते हो कि नहीं? हम्म, बताओ।
लिख सकते हैं ना। तो अगर हम इसको ऐसा लिख सकते हैं तो ये नियम इनके लिए भी तो रहेगा, इनको ऐसा लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो हम क्या करेंगे, इनको तो चुप्पे ऐसे लिख लेंगे और इनके पड़ोसन जो है ना इनको इनके बगल में लाके ऐसे लिख देंगे, समझ गए। और फिर ये छह जो है ऐसे ही रहेगा। अब फिर वही चीज होगा जैसे मैंने यहाँ बताया था, मैं और तुम मिलके हम हो गए थे, तो ये लोग भी हम हो जाएंगे। हाँ, और ये क्या है, प्लस माइनस है। जब दो असमान लोग आपस में मिलेंगे तो क्या होंगे, ये बर्बाद हो जाएंगे और ये इनका अस्तित्व जो है वो खत्म हो जाएगा। देखो छः और प्लस ये माइनस का छः, केवल घाते घाते जुड़ती हैं, घात घात जुड़ती है बस। हम्म, इंटू छः, ये थोड़ा मैं डिटेल में कर दिया, नहीं तो मैं खत्म तो ऊपर ही कर देता, इसको खत्म तो मैं ऊपर ही कर देता। इसको मैं डिटेल में इसलिए बताया कि आप लोगों को मालूम हो जाए वास्तव में ये होता क्या है। हम्म, होता क्या है। जैसे देखो वो गांव में सर्कस में आता है बंदरिया नचाने वाला, तो वो क्या करता है, जैसे जैसे बोलता बंदर वैसे वैसे करता है। मालूम है कैसे करता है? नहीं मालूम है ना। गांव में जो लोग बैल लेके आते हैं, नंदी बैल, बताओ भैया फलनिया की शादी होए कि ना होए, ऐसे ऐसे करता, हाँ होए। हाँ, अब दादी बैठी हैं, अब कोई मजाक में पूछ लिया बताओ दादी की शादी होए कि ना होए, तो वो कहता नहीं होए। मतलब लोग समझ जाते हैं अरे कितना समझदार है, कितना समझदार है। वास्तव में उसमें कुछ तो होते हैं, हम मानते हैं, ऐसा नहीं कि सब वैसे होते हैं, लेकिन कुछ क्या होते हैं पता है, रस्सी पकड़े रहते हैं बैल वाली, वो जैसे उनको अगर हाँ बुलाना है सिखाए रहते हैं तो ऐसे हल्का सा कर देंगे, और ना बुलाना है तो कुछ ऐसे कर देंगे, और वो इशारा समझ जाते हैं। वैसे वो बंदर वाले होते हैं, वो भी देखो वो ट्रेंड रहते हैं उसी आधार पे, समझ रहे हो ना। उनको आइडिया होता नहीं कि होता कैसे है, समझ गए ना। तो वैसे यहाँ पर अगर मैं यहीं काट देता तो तुम्हें लगता कि हाँ ये वही बंदर वाली हाल है कि हाँ ये सही सही का है, ऐसे हो रहा है, जबकि वास्तव में इसकी कहानी नीचे तक जब आई तब आपको मालूम चली कि ये होता कैसे है। बाकी मैं इनको यहीं काट देता तो यहीं खत्म हो जाता, छह आंसर आ जाता, कितना आ जाता, सिक्स आ जाता ना। तो ये अब इसको थोड़ा हम और आगे बढ़ाएंगे तो ये x का पावर कितना हो जाएगा, प्लस माइनस, भैया यहाँ माइनस है ये प्लस है, घट जाएगा तो जीरो आ जाएगा, इंटू छः आ जाएगा। मैंने अभी बताया था किसी भी वेरिएबल की घात अगर जीरो होती तो उसका मान एक होता है, तो ये कितना हो जाएगा वन इंटू छः बराबर छः हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं, हो गया क्लियर। तो ये मुझे लग रहा है कि बंद किया जाए, रिवीजन ही तो चल रहा है कि और पढ़ाया जाए। भाई मजा तो मुझे लग रहा आ रही, क्योंकि पचास साठ लोग हैं जो सुन रहे हैं, पता नहीं क्लास देख रहे हैं, हमें देख रहे हैं, बोर्ड देख रहे हैं कि मोबाइल देख रहे हैं, पता नहीं क्या देख रहे हैं, लेकिन देख तो रहे हैं कुछ ना कुछ।
अच्छा ये बताइए आप लोग, एक लीटर में कितना एमएल होता है? एक लीटर में कितना एमएल होता है? कितना होता है? आप कुछ पूछेंगे ओरल में, ये फालतू का स्याही काहे खराब करें। चलो बताओ, एक लीटर में कितना एमएल होता है? एक दूसरा क्वेश्चन बताइए, दूसरा क्वेश्चन बताइए, बताइए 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 बताइए, ईमानदारी से बताइए, और बड़ा खतरनाक टाइप का है, बताइए। पांच रुपया का, रुपया का चिन्ह है, दोबारा मत पूछना क्या है। पांच रुपया का तीन सौ पैसा, ए भाई ऐसे लिख लो पैसा इंग्लिश में, ये कितना प्रतिशत है? हाँ, पांच रुपए का तीन सौ पैसा कितना परसेंट है? पूनम जी बताइए। डॉली, एग्जाम में डिटेल में लिखा होगा या डायरेक्ट आंसर कर सकते हैं? जी बिल्कुल, जो मैंने इतनी बड़ी वजाही किया इतना नहीं करना परीक्षा में, वहां से आप काट के डायरेक्टली सिक्स आंसर लिख सकती हैं चार लाइन के पहले ही। अच्छा आप लोग वजाही का मतलब जानते हो कि नहीं? देखो थोड़ा थोड़ा बात करने में मजा आती क्लास में, इसलिए मैं बोलता हूँ, ऐसा लगता है कि आप लोग को भी बोर ना हो। कुछ लोग बड़के महात्मा होते हैं, ज्ञानी होते हैं, वो गरियाने लगते हैं। वजाही मतलब जानते हो? जब हम लोग कक्षा दस में उसमें पढ़ते थे तो हमारे मतलब कहते नहीं, एक चीज जानते हो, एक मन की शक जो होता है ना, शंका, बहुत बड़ी चीज होती है। जब हम लोग छोटे थे ना, शाम के टाइम आपको मालूम है ना गांव वाले कहाँ जाते हैं, तो जब जाते थे तो क्या दिखता था, अगर अंधेरा हो गया हल्का हल्का तो ऐसा लगता था कि खेते के व्यापार भूत बैठा है, काला काला दिखता था। और वास्तव में होता क्या था, मदार का पेड़ होता था या बरकटा बैर होता था, झाड़ी टाइप का कुछ ना कुछ रहता था। शाम के टाइम वो दिखता नहीं तो भूत जैसे लगता था, तो बड़ा डर लगता था। जब हम लोग बड़े बड़े हो गए ना, अब यहाँ वास्तव के भूत खोपड़ी बैठे रहते रात दिन, तब डर नहीं लगता है। तो ये सब क्या होता है, मन की एक समझ की कमी होती बस। अभी और बताएंगे भूत वाली बात, लेकिन पहले का क्लास देख लीजिए। कुछ लोग तो डरने लगे होंगे, भाग गए होंगे उठ के मम्मी के पास, अरे ये तो भूत वाली कहानी शुरू हो गई। पांच रुपए का तीन सौ पैसा कितना परसेंट है? देखिए पहला नंबर तो हम एक काम करेंगे, ये पांच रुपया है ना, ये तीन सौ पैसा वास्तव में ये तीन रुपया है, ठीक है।
क्या है वास्तव में ये तीन रुपया है, क्योंकि एक रुपए में सौ पैसा होता है, तो तीन सौ पैसा मतलब तीन रुपया। इसे हमें क्या करना है, परसेंटेज में बदलना है। क्या करना है, परसेंटेज में बदलना है। तो भैया वो तीन रुपया जो है वो पाँच रुपया का कितना परसेंट है? ऐसी स्थिति में अगर करना है तो क्या करोगे, ऐसी स्थिति में क्या करोगे, आप जो नंबर दिया मेन जितना को मतलब निकालना है उसको लिखोगे और उसको हंड्रेड से मल्टीपल करोगे, सौ से, ठीक है, और जो पूर्णांक है उससे भाग कर देंगे। क्लियर, यानी पाँच से। बस कर लीजिए, हो गया आंसर आपका। भाई लड़ाई झगड़ा ना करो। हाँ, तो ये तीन रुपया था, पाँच से निकालना था, हम इसको काट देंगे, पाँच दूना दस बराबर साठ परसेंट। कितना है, साठ परसेंट। अरे थोड़ी तो शर्म करो भाई, जो पंद्रह पंद्रह परसेंट बता रहे हो ये बताओ कैसे होगा? आखिर तीन रुपया है, वैसे भी थोड़ी अकल लगा लो कि अगर पाँच रुपया का आधा करेंगे तो ढाई रुपया होगा, आधा का मतलब पचास परसेंट, लेकिन वो आधा से ज्यादा है, ढाई रुपया नहीं तीन रुपया है, तो साठ परसेंट सही है। अगर कोई कहे पंद्रह परसेंट या दस परसेंट तो बेवकूफ है, समझ रहे हो ना भाई। देखो लड़ाई झगड़ा ना करो यार आप लोग। ये कौन कौन शुरू किया, सुप्रिया, इनको पाँच मिनट के लिए ब्लॉक करिए, और ये एक, अ, नूरगुल जो है इनको भी पाँच मिनट के लिए ब्लॉक करिए। ये लोग अपना लड़ाई झगड़ा निपटा के तो आए यहाँ पे। हम्म, चलो निपटा के तो आओ तुम लोग, चलो भागो यहाँ से भागो। मतलब बात बात हो रही थी, मजाक मजाक की बात हो रही थी, ये सही सही लड़ाई कर लिया। जैसे होता नहीं गांव में या कहीं शहर में देखो दो लोग लड़ाई कर रहे हैं तो एक बोल रहा है अरे अरे मारना मत, मारना मत, मारना मत, और नहीं मारने वाला तो तब वो मजा दिया दो चार तो अगर कोई लड़ाई झगड़ा कर रहा है तो ऐसा मत बोलो, समझ रहे हो ना। जैसे होता नहीं आ, पापा अगर आए कहीं से और तुम बैठे हो पढ़ नहीं रहे हो और तुमको लगे सुनाने चार बात, और मम्मी पीछे से आई, अरे मारा ना मारा ना मारा ना, उतने पापा दूध बजा दे। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर कोई किसी को बोल रहा है, समझा रहा है, तो ऐसा नहीं बोलना चाहिए, उसे याद आ जाता है कि हाँ मारना है, मारना है, और फिर मार देता है। तो वही हाल इन लोग का यहाँ पे थोड़ा थोड़ा चल रहा है कि दो लोग आपस में बहस कर रहे थे, तीसरे लोग उसमें कूद पड़े, चौथे लोग में लड़ाई हो गई, गाली गलौच होने लगी। तो ठीक है, ये भाई लड़ाई झगड़ा में कुछ मुझे समझ में नहीं आया, कमेंट देख रहे थे। आप लोग कर लेंगे ना? एक और बताइए फिर इसी पे बता ही दीजिए, जब आप लोग आए ही हैं बता दीजिए भैया, बताइए बताइए। एक और है, बताइए, पंद्रह रुपया का अस्सी परसेंट कितना होगा? पंद्रह रुपए का अस्सी परसेंट कितना होगा?
बोलिए। देवी दीन यादव, पारस निगम, प्रीति, आ, मस्ती मेवाती सॉन्ग, राइट बात है सर। अब मुझे ये नहीं समझ में आया इनका नाम है इतना बड़ा या इसमें कुछ भाग कमेंट का भी है। सुप्रिया अभी गाली दे रही है पानी पी पी के अभी, क्योंकि वो ब्लॉक कर दी गई पाँच मिनट के लिए, और एक उसकी जो सहेली थी लड़ाई कर रही थी, दोनों लोग दोनों लोग लड़ झगड़ के आ जाएं गिर्रा गिर्रा के, देखो कौन जीतता है, अभी रिजल्ट बताएंगे आएंगे तो। मैंने बहुत मारा। हम्म जो जीतेगा बताना जरूर, क्योंकि देख तो रही हो तुम लोग, कमेंट नहीं कर पा रही हो बस। तो पंद्रह रुपए का क्या करना है, अस्सी परसेंट निकालना है। सिर्फ पाँच मिनट है, सब्र करो, फिर आ जाएगा कमेंट। अभी अस्सी परसेंट निकालना ना साथियों, तो का का मतलब होता है गुणा, अस्सी परसेंट, तो अस्सी से क्या करेंगे, गुणा करेंगे और परसेंट हटाएंगे तो सौ से भाग करेंगे, बस यही करना होता है, यही करना होता है। एक जीरो से एक जीरो कट गया, अब ये भी हम काट सकते हैं किससे भाई, अजीब टाइप का आएगा मुझे लग रहा है, ये परसेंट में नहीं आएगा गधों, परसेंट में नहीं आएगा। पंद्रह रुपए का अस्सी परसेंट भाई आएगा तो कुछ ज्यादा ही आएगा ये, क्योंकि अस्सी परसेंट काफी होता है ना। चलो करना तो पड़ेगा ना। चार से काट दो, चार दूना आठ, ए भाई रुक के दो से कटेगा, दो चौका आठ, दो पंचे दस, ठीक है ठीक है, सही दिशा में जा रहा है। पाँच से काट दो, पाँच तीन पंद्रह, तीन चौका बारह, सही है। यानी पंद्रह रुपया का अस्सी परसेंट बारह रुपया होगा, ये सही है। अब अगर जो इसमें थोड़ा महात्मा टाइप के हैं, ज्ञानी टाइप के, अगर वो इसका अस्सी परसेंट का मान पांच रुपया सात रुपया बता रहे हैं तो उनका गलत है। गलत इसलिए है क्योंकि अस्सी परसेंट भाई बीस परसेंट तो बच रहा है, हाँ पंद्रह रुपए में बीस परसेंट बच रहा है, थोड़ा सा बच रहा है, तो पंद्रह के काफी करीब है तो होगा ना ये, हाँ, और ये पंद्रह के दिल में बसा हुआ एकदम जस्ट पास में है, तो ये सही है। आया समझ में? आया समझ में? थोड़ा बहुत आया। ये आपके पेपर में आ सकता है, याद रखना, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन हैं आपके अध्याय नंबर चार पांच में, ठीक है, कन्वर्जन वाले हैं, तो चाहे वो रुपया से पैसा वाला आ जाए या डेसीमीटर सेंटीमीटर वाला आ जाए या डेकामीटर हेक्टामीटर आ जाए, कुछ ना कुछ आएगा, अकल में बसा के रखना, नहीं तो फिर आओगे तो कहोगे ये तो सिलेबसवा से आवे ना रहन, ना तो हम सब कैले हो। फिर चर्चा करना दो लोग, हे सुनती आओ हमारे तो सिलेबसवा से नहीं आवा, ना तो हम सब कैले हो, लेकिन तो लोग का तो अच्छा रहा हो। ये कौन मुसीबत आ रही?
हम्म तो आ गया ना ये लोग, आप लोग जो है ना इसको कर लेना, तब तक आप लोग मुझे एक जवाब दे देना, फिर बढ़ता हूँ। 0.36 है, 0.072 है, इसका मान कितना आएगा बताओ। देखिए कमेंट में अगर हम देखें तो जीपी वर्मा जी जुड़ चुके हैं, फरहाना अंसारी, अजय शुक्ला, आयुषी राजपूत, मोनिका शोभित, रुचि साक्या, पूजा मौर्य, रत्नाकर, मोनिका यादव, मोनिका सिंह और आकांक्षा अंकित, अंजलि वर्मा और कृष्णा सिंह, पूनम यादव, रत्ना सोनकर, मोहित कुमार, प्रांजल, क्यूट क्यून, नाम ही नहीं बोल पा रहे इनका हम, पूजा मौर्य, सभी को good evening, very very good evening. लेकिन आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो भाई, क्या चाहिए? सेशन को लाइक करिए आप लोग जल्दी से, फटाफट जल्दी से सभी लाइक करिए, तुरंत, देर मत करिए। हम्म चलो इसका जवाब आप लोग बताना। राधे राधे मोनिका जी, राधे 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 राधे, लेकिन अब क्लास में आ जाओ भाई। चलो हो गया। हम्म अब सुनिए, एक सवाल है, छोटा सा है, नन्हा सा है, आप सुनिए। अरे मिल जा तब तो सुनिए, पता नहीं कहाँ गायब हो गया। हम्म मिल गया। समीकरण दो x square plus one equal thirty three, ये आपको सीखना चाहिए, पता नहीं आप में है या नहीं है। अगर इसमें यक्स का मान आ, कुछ दिया हो, कुछ ना ही दिया भैया, यक्स बराबर निकालना है। क्या आप लोगों ने ये टॉपिक पढ़ा है कि नहीं? विभा पाठक, विशाखा, हाँ सबका कमेंट आ रहा है, रंजन राय, आकाश पांडे, ठीक है। इसमें यक्स का वैल्यू आप लोग निकाल लेंगे। बहुत छोटे छोटे टॉपिक हैं डीएलएड में, वैसे ये बीटीसी यानी डीएलएड पर आधारित क्लासें हैं, जिनको बेसिक सीखना उनके लिए तो संजीवनी है एकदम। ये ये मत सोचना कि यहाँ बैनर अलग लगा है। चलो सबसे पहले ये वेरिएबल के साथ में जो है उसको लिख लेते हैं। देखिए इधर साइड 33 है ना, ये नंबर के साथ एक्स वाई कुछ नहीं लगा है, इसको इधर भेज देंगे तो ये माइनस में हो जाएगा।
समझ में आया? अब ये यक्स का स्क्वायर साथियों ऐसे छोड़ देंगे, इसको घटाएंगे तो बत्तीस आ जाएगा। ये दो इधर साथ गुणा में है, इधर आएगा भाग में हो जाएगा, तो यक्स का स्क्वायर हो जाएगा फाइनल में सोलह। समझ में आया साथियों? अगर इधर स्क्वायर लगाए ना तो एक बेसिक नियम होता है जो आप लोग जान लीजिए, इससे ज्यादा जानना यहाँ जरूरी है नहीं। वैसे तो दोनों तरफ क्या करते हैं, स्क्वायर करते हैं, डिटेल में बताएंगे थोड़ा और लंबा हो जाएगा, आप इतना जान लो। इधर का स्क्वायर हटेगा तो इधर वर्गमूल लग जाता है, बस आप इतना ही जानो। तो ये प्लस माइनस फोर आ जाएगा। समझ में आया सभी को? आकांक्षा जी आ रहा समझ में? आ, वंशिका कुशवाहा आ रहा है? पारस निगम, सबको समझ में आ रहा है? हम्म, बुझा रहा ना बुझा रहा भाई? लिख लीजिए, छाप लीजिए, छाप लीजिए फटाफट, छाप लिए। ये मुझे मालूम है कि ये टॉपिक मैं पढ़ाता हूं तो लोग भाग जाते हैं क्योंकि इसमें मजा आती ही नहीं है, नहीं आती, ये थोड़ा कठिन पड़ जाता है। हाँ, ये कौन है? गुलब्बो बोल रहा है भाई, क्या चाहते हो आप लोग ना पढ़ाएं? तीन बटा पांच व सात बटा नौ में कौन बड़ा है बताओ, इनमें कौन बड़ा है? ये रिवीजन हो रहा है तो कई टॉपिक के क्वेश्चन इसमें आएंगे, अलग अलग कई टॉपिक के आएंगे। इस तरह के पहले और कर लीजिए यक्स के मान वाले, फिर आगे बढ़ते हैं। दो यक्स का स्क्वायर इक्वल पचास, तो यक्स का मान इसमें कौन बताएगा? हम्म, कौन बताएगा कितना आएगा? जरा सोचो और बताओ। एक और आगे बढ़े। देखिए इसमें अगर आप लोगों ने कुछ कुछ पढ़ा होगा तो आपको समझ में आ रहा होगा, नहीं पढ़ा होगा तो नहीं समझ में आ रहा होगा, लेकिन मैं सब बताऊंगा। इसमें क्या करते हैं साथियों, जो ये दो यक्स का स्क्वायर लिखा है ना, इसमें से यक्स का स्क्वायर ऐसे लिखेंगे, ये पचास लिख लेंगे, इधर ये गुणा में इधर जाएगा भाग में हो जाएगा, तो यक्स का स्क्वायर इक्वल कितना हो जाएगा पच्चीस। समझ में आया? हम्म, ये आकांक्षा अंकित यादव जो है इनको ब्लॉक कर दीजिए, इनको तुरंत ब्लॉक करिए।
इधर से स्क्वायर हटेगा, इधर वर्गमूल आ जाएगा, ठीक है, तो ये प्लस माइनस पांच आ जाएगा। नेहा वर्मा जी आ रहा समझ में? सबको समझ में आया भाई? मोहित, अंकुश आया? लिखिए, छाप लीजिए। अब देखिए होली का माहौल चल रहा है, बच्चे कम जुड़ेंगे मुझे पता है, अधिकांश कुछ लोग गांव भाग गए, उनके घर में इंटरनेट नहीं है, लाइट बिजली है नहीं, तो दिक्कत तो है। ये जो पिल्ला जैसे मुंह बना रहा है ना आई थे, तुम पिल्ले बने रहोगे क्योंकि तुम पढ़ तो रहे नहीं हो, मजा ले रहे हो बस। इन दोनों में कौन बड़ा है? आइए अब इस टॉपिक पे चलते हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि मैं कौन सा टॉपिक पढ़ाऊं भाई, फ्रैक्शन वाला पढ़ाऊं या ये एक्स वाई वाला? आइए पहले इसी में चलते हैं। हाँ, तो इसमें मैं बड़ा छोटा की बात तो कर ही रहा था, साथ साथ में ये कितने पद के हैं ये भी आपको ज्ञात करना है। X plus two x plus nine, ये कितना पदीय व्यंजक है? एक पदीय, द्विपदीय या तीन पदीय? बताइए। एक पदीय है कि द्विपदीय है कि तीन पदीय है भैया? हम्म, इंग्लिश में क्या बोलता है इसको? ये फ़र्स्ट सेमेस्टर पढ़ाया गया। बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। एक ये हो गया, एक ये भी बता लो फिर इसी में लगे हाथ। X upon five into x plus five, ये कितना पदीय है भाई? ओम प्रकाश राठी जी, आयुषी, कृष्णा, देखिए मैं बताता हूं साथियों, ये कितना पदीय व्यंजक है इसका निर्धारण बीच में लगे हुए प्लस या माइनस के चिन्ह से होता है। कितना पदीय व्यंजक है, बीच में जो प्लस या माइनस का साइन लगा होता है उससे इसको हम समझते हैं कि ये कितना पदीय है। लेकिन लेकिन एक चीज ध्यान रहे, अगर बीच में प्लस या माइनस लगा है और वो पद आपस में जुड़ जाते हैं, मतलब दो जुड़ के एक बन जाते हैं, जैसे मैंने एग्जाम्पल बताया था कि दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम अगर हम हो जाते, हाँ मतलब दो जान, कैसे सुने नहीं हो? पता नहीं, ज्यादा तो उसमें मुझे आता नहीं है, छोड़ो उसको जाने दो। तो ये दोनों जुड़ के क्या हो जाएंगे? ये दोनों जुड़ के एक हो जाएंगे, तो ये दो एक तीन एक्स हो जाएगा और ये प्लस का नाइन, इसलिए कितना हो गया भाई? तीन लोग थे, दो लोग जुड़ के एक बन गए, तो दो लोग बचे। लेकिन जिन लोगों में दर्द दिलों का कम हो ही नहीं रहा है वो जुड़ के हम होंगे ही नहीं। जैसे देखो इसमें, इसमें देखो जैसे x plus y plus seven, आप कह दो ये भी जुड़ के हम हो जाएं तो कहां से होंगे? हाँ, कहां से होंगे? बंदर और बकरी की जोड़ी कहां लगेगी? नहीं होगा, ये दोनों नहीं जुड़ेंगे। तो मतलब समझिए, जुड़ेंगे कहां? जब वेरिएबल समान होंगे, एक प्रकार से सजातीय पद होंगे। मैंने एग्जाम्पल बताया था जब पढ़ाया था, सजातीय पद मतलब ऐसे समझ लो कि आप स्कूल कॉलेज में हो, ऑफिस में हो, कहीं भी हो, आपके जैसे कोई विपरीत लिंगी आपकी कोई मित्र बन जाती है या बन जाता है, कब? जब आप लोगों में कुछ चीजें मैच करती हैं, मतलब सोच विचार, बात व्यवहार, उठक बैठक, हाँ, एक दूसरे को पसंद आ रहे हैं, तभी कुछ होता है ना। समझ रहे हो कि नहीं? अब सोचोगे कि ये सब काहे बता रहे हैं हम, ये सब इसलिए बता रहे हैं क्योंकि इसमें जो सजातीय पद होते हैं ना, उनमें भी कुछ ऐसा ही होता है। पहली बात तो समान जाति के होने चाहिए, सजातीय होने चाहिए, यानी अगर यक्स है तो यक्स ही रहे, वाई है तो वाई ही रहे, जेड है तो दोनों जेड ही रहे। दूसरी बात, उनकी घातें बराबर होनी चाहिए, पावर इक्वल होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो वो जुड़ जाते हैं, घट जाते हैं, समझ रहे हो ना, मर मिटते हैं एक दूसरे के लिए। अगर ऐसा नहीं है तो फिर ऐसा नहीं होता है। तो इसमें देखो वैसे ही था, यक्स इसमें भी था, यक्स इसमें भी था, घातें इसमें बराबर थी, इसमें भी बराबर थी, लेकिन यहाँ ये नहीं है, ये अलग अलग जाति के हैं। जाति का मतलब यहाँ वो पटेल, प्रजापति, यादव, सिंह, शुक्ला जी की बात नहीं हो रही है, इनकी कैटेगरी होती चर में, ऐसे आप समझ लो, ठीक है। ये मैथ की भाषा है। तो ये नहीं जुड़ेंगे आपस में, ये तीन पदीय व्यंजक होंगे, यानी हम लिखेंगे भी तो ये अगर कोई जबरदस्ती आंसर लिखने का बोले तब भी इतना ही होगा, इतना ही होगा, ठीक है। लेकिन अगर इसमें थोड़ा अंतर आ जाए, मान लो कि वक्त के साथ साथ ये बदल लिए अपना, और ये दो एक्स और ये सेवन, या फिर यहां से ये दो भी हटा दो, अब बताइए ये कितना पदीय व्यंजक है? अब ये कितना पदीय व्यंजक है भाई? देखो ये यक्स है, ये भी यक्स ही है, तो दोनों समान जाति के हैं, सजातीय है ना, घातें भी बराबर है ना, तो ये दोनों जुड़ जाएंगे, तो दो यक्स धन सात। समझ में आया ना? आया समझ में सबको? छाप लो फटाफट। ये होते हैं एक पदीय और द्विपदीय व्यंजक। अभी ये चर्चा तो वैसे लटके हैं ऊपर, ये कितना होंगे भाई, ये कितना पदीय है सोच के बताओ। अंजलि वर्मा, आयुषी, सालू, मोहित, सालनी, ठीक है, सबका कमेंट आ रहा है, ओके है सब कुछ। चलो आगे बढ़ते हैं। हो गया, लिख लिए, छाप लिए, चलो। तो ये कितना पदीय है भैया ये बता दो ना इसको, ये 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 बचा है अभी।
दो पदीय है, पंकज जी बता रहे हैं। सूरज, आ, कृष्णा सिंह, रुचि साख्या, विमलेश राज, विभा पाठक और पूजा मौर्य, और भी बहुत से छात्र हैं जो कमेंट कर रहे हैं, लेकिन वो बुढ़े हो गए धीरे धीरे, मतलब पुराने हो गए, इंग्लिश में ओल्ड बोलते हैं ना। हम्म चलो आ, तो एक ठीक और बताइए, तीन एक्स का स्क्वायर अपान फाइव इंटू यक्स का स्क्वायर प्लस वन अपान थ्री और प्लस का वन, ये कितना पदीय है? बता रहा हूं, देखो इनमें क्या करेंगे, ये यक्स अपान फाइव ऐसे लिख लेते हैं, इनका गुणा अंदर में करेंगे तो यक्स हो जाएंगे, पहला स्टेप हो गया, बीच में प्लस का साइन है, अब इस पूरे का गुणा पांच में भी करेंगे, यही तरीका है, समझ में आया? अब यक्स का यक्स में गुणा करोगे, यक्स का स्क्वायर नीचे फाइव और ये पांच से पांच कट जाएगा यक्स। अब इनको क्या करेंगे, जोड़ घटा लो चाहे तो फिर भी कुछ होगा नहीं। अगर हम पद की बात करें कितना पदीय व्यंजक है, तो ये दो पदीय ही है, ये दो पदीय ही है, चाहे तो तिरछा मिर्छा गुणा कर लो तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये कितना पदीय है? आयुषी जी कमेंट आ रहा है आपका, हाँ आ रहा है आ रहा है, हाँ फुट जा फुट जा, चलो इसको बताओ तब तक भाई, ये कितना पदीय व्यंजक है? ज्यादा देर मुझे लगता है क्लास को नहीं पढ़ाना चाहिए ना इसमें, वैसे इसमें मजा नहीं आ रही लोगों को, मजा जिसमें आती चलो वो करते हैं, इसको आप लोग बताना, ठीक है। ये रिवीजन हो रहा है, ये मत घबराना कि ये तो थोड़ा थोड़ा बदल रहे हैं टॉपिक अलग अलग, ये रिवीजन हो रहा है, रिवीजन में हम कहीं से भी कुछ भी पढ़ा सकते हैं, कहीं से भी कुछ भी, हाँ ठीक है। हम्म तो ये बताओ, एक सर्कल है वृत्त, इसकी त्रिज्या मान लो चौदह सेंटीमीटर है, तो इसकी परिधि कितना होगी, सरकमफ्रेंस? ये फोर्टीन सेंटीमीटर है तो परिधि कितना होगी, सोच के बताओ कितना होगा। देखिए ज्यादा देर इसको लोग देखते नहीं है, चूंकि क्लास तो खत्म हो गई है, तो इसमें मजा लोगों को आती नहीं है, सोचते हैं कि सब पढ़ा तो दिए हैं, फालतू में फिर से पढ़ा रहे हैं। लेकिन मुझे पता है घर पे वैसे भी नहीं पढ़ोगे, घर पे वैसे भी नहीं पढ़ने वाले हो।
चलिए इसका जवाब अगर कोई दिया है तो नरेश जी ने बताया है आ, सूरज और रुचि साक्या, शिवानी, परवेज और अंसारी जी ने भी बता दिया है। तो परिधि का सूत्र होता है साथियों, जिसे सरकमफ्रेंस बोलते हैं इंग्लिश में, two pi r. Two into pi का मान बाईस बटा सात और इसका मान चौदह, ये कट जाएगा। क्यों भाई, यही तो होता है ना। एटी एट, एटी एट सेंटीमीटर आएगा, एटी एट। रत्ना सोनकर का सही है, रत्ना सोनकर ठीक है, वेरी गुड। ये जो लोग अट्ठाईस बता रहे हैं वो कहाँ से आए हैं, कौन से दुनिया से? हम्म, अब तक मैंने क्लास नंबर बत्तीस तक पूरा पढ़ा दिया है। बत्तीस नंबर क्लास तक आपका सिलेबस खत्म हो गया था। 33 नंबर क्लास से रिवीजन चल रहा है। बढ़िया करके पढ़ाए, मतलब कमाल के हो यार तुम तो, पता नहीं कहाँ से आ जाते हो। वो कौन सी संख्या है जिसको उसी संख्या से गुणा करें तो पच्चीस हो जाएगा, बताओ। बहुत छोटा सवाल है। वो कौन सी संख्या है जिसको उसी संख्या से गुणा करें तो शेषफल, ओ सॉरी हाँ, गुणनफल पच्चीस आए। ये सब युगांडा से आए हैं। हाँ लग तो मुझे भी रहा है ये आए कहीं बाहर से। अच्छा ये बताओ, ये बताओ भाई, आज सेवन में कौन सी संख्या जोड़ दिया जाए कि जीरो आ जाए? सेवन में कौन सी संख्या जोड़ दें कि जीरो आ जाए? इस सवाल का सबसे पहला जवाब आया था अनुपम मौर्य का, और लिम्बो, लिम्बो दूसरे नंबर पर थी या थे, आ, पूजा मौर्य तीसरे नंबर पर थी, अंजलि वर्मा, अन्नू, आयुषी, फराना और ओम प्रकाश, शिवानी सभी उसके बाद में। मैंने पूछा है, आप बताओ। अनुपम का आंसर इसमें भी सबसे पहले है, लिम्बो फिर दूसरे नंबर पर है और ये अंजलि जी तीसरे नंबर पर हैं, इनका तो गलत है। ये क्वेश्चन मुझसे मेरी जिंदगी में बहुत अच्छे जगह पर बहुत मतलब पहला प्रश्न था। आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि PVR study channel चलाने से पहले आज के लगभग छह साल पहले की बात है, मैं एक स्कूल में पढ़ाने गया। वो प्राइमरी लेवल का छोटा सा स्कूल था, मतलब छोटे-छोटे क्लास के बच्चे थे, आठ दस और आठवीं तक ही थे।
हाँ, तो वहां पर जो प्रिंसिपल जी थे वो तो बहुत ही अच्छे इंसान हैं, प्रणाम उनको। उन्होंने तो कुछ नहीं पूछा, बोले हाँ ठीक है, आप अच्छे लगते हैं, अच्छे लग रहे हैं आचार विचार से भी, आप पढ़ाइए, सब ठीक है। लेकिन एक गार्जियन आए थे, वो कह रहे हैं अच्छा आप पढ़ाएंगे? मैंने कहा हाँ, सोच तो रहे हैं। तो कह रहे हैं अच्छा एक ही सवाल बताओ कि दो में क्या जोड़ें कि शून्य हो जाए। अरे वो शून्य वाली सुई की बात नहीं कर रहे, जीरो आ जाए। हमने कहा अच्छा इतना बड़ा सवाल सोच लिया आप। तो हमने बताया कि भाई माइनस दो। तो बोले हाँ इसका मतलब आप पढ़ा लेंगे अब, इसका मतलब आप पढ़ा लेंगे। हमने कहा हाँ हम पढ़ा लेंगे, चलो ठीक है, गए फिर वो। तो वही मैंने आप लोगों से पूछा क्योंकि मुझे याद आ गया था, अगर किसी संख्या में, किसी संख्या में अगर कहा जाए कि क्या जोड़ें कि जीरो आ जाए, तो वही संख्या जोड़ेंगे। समझ रहे हो ना, समझ रहे हो कि नहीं? जैसे कहा जाए अगर क्लास में एक लड़का है जो नालायक टाइप का है, पढ़ाई लिखाई बिल्कुल नहीं करता है, और उसको क्या ऐसा किया जाए कि पूरी तरह बर्बाद हो जाए, तो उसी जैसे एक नालायक उसका दोस्त बन जाना चाहिए, तो दोनों मिलकर बर्बाद हो जाएंगे। अब ये लड़कियों में भी हो सकता है, कोई जरूरी थोड़ी लड़कों में ही। तो ये माइनस सात, इसमें क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो ये seven minus seven equal zero. समझ में आया ना? ये रिवीजन क्लास है, इसमें ज़्यादा कुछ करना तो है नहीं। मुझे लग रहा है कि अब ये क्लास बदल देना चाहिए। हम्म, जीरो पॉइंट जीरो वन, इसका घनमूल बताइए कितना आएगा, घनमूल कितना आएगा? जल्दी करिए, फटाफट बताते जाइए। ए भाई आप लोगों को बहुत सारी चीजें पढ़ा होगा ना आप लोगों ने। हम्म, घटाना नहीं है, जोड़ना है, अकल के अंधे, क्वेश्चन ही वैसे ही था। चलो एक और आ जाओ, पाँच सौ बारह। हम्म, अरे ये तीन लगाओ, तीन कितना आएगा? प्रगति शर्मा जी वन नहीं आएगा, वन नहीं आएगा, गलत है, जो वन बता रहे हैं उनका गलत है। देखिए इसमें एक्चुअली हम ये कर सकते हैं, अगर इनको ईमानदारी से लिखे नीचे बिना कुछ करे, इनको हम वन अपान वन थाउजेंड लिख सकते हैं।
लिख सकते हैं ना भैया? हाँ, और हम सबको पता है, हाँ तुमको पता नहीं, पता है कि नहीं, कि एक हजार का घनमूल दस होता है, वन थाउजेंड का घनमूल दस होता है ना, होता है ना, और वन का घनमूल वन ही होता है, तो हम फाइनल में वन अपान टेन बोल सकते हैं। और अगर इसको हम बदल लेंगे तो ये ऐसे आ जाएगा, बस इसकी शक्ल देखो, अच्छा हो गया ना, समझ में आया? ये तरीका है, इस तरह के क्वेश्चन को ऐसे करके किया जाता है। लिख लीजिए फटाफट, जल्दी से, देर मत करिए, आगे बढ़े। जितने भी नए साथी जुड़े हैं, अगर वो बिल्कुल फ्री पढ़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, अभी तुरंत कर लें, भूले नहीं, क्योंकि शुभ काम में देरी नहीं की जाती है। अगला वाला बताइए, उधर है ना, ठीक है, इसमें भी कुछ ऐसे ही करना है, समझिए। ये 512 ऐसे लिख लेंगे, नीचे 1000 वर्गमूल का चिन्ह लगा देंगे। अब 512 का वर्गमूल 8 होगा, हाँ, इसका वर्गमूल 10 होगा। भाई आठ ढाई चौसठ अट्ठे पाँच सौ बारह होता है ना, ये तो आपको मालूम होना चाहिए ना, हाँ होना चाहिए ना। तो ये बराबर कितना हो जाएगा, 0.8। एक चीज आपको पता होना चाहिए कि जो 8 का घन है वो 512 होता है। सही बात बोल रहा हूँ गलत? सही है ना? ये चीजें आपको आनी चाहिए। 7 का घन क्या होगा, 343। हाँ, 9 का घन कितना होगा, 729। तो अगर आपको घन याद है तो आप घनमूल निकाल लोगे बिना कुछ करे। अगर तुमको नहीं पता है कि ये इसके बराबर होता है, तब ये जब मैंने 8 लिख दिया तो तुम इसी में बेहोश हो जाओगे, कैसे आ गया, कैसे आ गया, आखिर कैसे आ गया, समझ रहे हो ना? लिख लीजिए फटाफट लिख लीजिए। अश्वनी कुमारी मतलब कुमार, चलो नहीं ज्वाइन नहीं करना है, केवल सब्सक्राइब करना है बस, यहाँ पे ज्वाइन नहीं करना है। ज्वाइन करना है तो आप PVR study app में जाके ज्वाइन करो, यहाँ पे नहीं। समझ में आ रहा है? आगे और पढ़ाया जाए? हम्म, कितने याद करें? हम्म, आ, याद रहना चाहिए भैया, कम से कम 12 तक तो। 12 का बताओ कितना आएगा, कितना आएगा 12 का घन कितना आएगा, ये याद रहना चाहिए। आ, 9 का तो मैंने बता दिया, 10 का घन कितना आएगा भाई, 18 का वर्ग कितना आएगा, ये सब याद रहना चाहिए आपको, कम से कम 30 तक तो याद है कर लो। हाँ, जैसे हम लोग कहते नहीं कि चलो 2 का वर्ग बताओ तो सब बता देते, पटाख दे दो दूना चार बता देते हैं ना। अगर पूछा कि चलो भैया 7 का बताओ तो 7 का स्क्वायर 49, वैसे ये सब भी आना चाहिए।
आना चाहिए, कोई बुराई नहीं इसमें, आना चाहिए, आना चाहिए। <clears throat> मैथमेटिक्स की छोटी छोटी बातें हैं, रिवीजन हो रहा है, इसलिए मैं कोई रूल नहीं बता रहा हूं, याद रखना। अगर आपको रूल पढ़ना है, इसके पहले मैं सारी क्लासें पढ़ाया हूं, वहां जाके रूल देख लो, सब पढ़ाया हूं, बेहतरीन तरीके समझाया हूं। <clears throat> रिवीजन में सिर्फ क्वेश्चन होता है, आंसर कम होता है। <clears throat> तो कुछ भी करवा सकते हैं, मैथमेटिक्स में से रिवीजन करवा रहे हैं तो आपके सिलेबस में आना चाहिए। <clears throat> अच्छा एक और बताओ, एक और बताओ, साइन थर्टी डिग्री का मान कितना होता है? त्रिकोणमिति पढ़े हो? त्रिकोणमिति पढ़े हैं? जिनको नहीं आ रहा ना वो रात नौ बजे लाइव जरूर आए, क्योंकि रात नौ बजे से मैं नौ पैंतालीस तक बेसिक वाला बहुत अच्छे से बड़े प्यार से पढ़ाता हूँ। रात नौ बजे से नौ बजकर पैंतालीस मिनट तक। हम्म सूरज, अजिया खान सर, अरे सर कोई पढ़ने दो या क्या कर रही हो? हम्म ए भाई नौटंकी ना करो, हम्म नौटंकी ना करो, कल पढ़ाई कर लो। चलो नहीं आ रहा किसी को, इसका मान किसी को नहीं आ रहा है? तुम सब लोग युगांडा से ही आए हो का? वन अपॉइंट टू आएगा। कैसे आता है मैं अभी बताऊंगा, बस थोड़ा सेकंड रुके रहो, मैं सब बताऊंगा। ये मान कैसे आते हैं आपको याद नहीं करना है, याद मत करना एक भी, याद मत करना किसी को, कुछ भी नहीं, केवल तरीका सीख लो बस। जैसे मैंने कहा कॉस फोर्टी फाइव, ये कितना आएगा? शिवानी तुम्हारी तो अलग है दुनिया है अपनी। कॉस साठ अंश का मान कितना आएगा? कितना आएगा? रुचि साक्या, आकांक्षा यादव, अनुपम, पारस नेगी, ठीक है। जैसे जैसे रात बीत रही वैसे वैसे संख्या बढ़ रही है, पता नहीं सब एक एक नींद सो सो के जागे हैं का, या फिर ये वो प्राणी हो सकते हैं जिनको रातों को नींद नहीं आती है, है ना? आंखों में नींदे न दिल में करार। और ये आगे क्या, ये जितने भी कैंडिडेट यहाँ जुड़े हैं ना, आगे सब जानते हैं क्या। चलो देखिए साथियों, ये मान हम लोगों को अक्सर कंफ्यूज करते हैं, याद नहीं होते हैं। तो आज मैं इनका एक तोड़ बताने वाला हूं, बस एक मिनट के अंदर आप सारे मान याद कर लोगे। या देखो ये आ गई, ये दो बार सो के जागी अभी तक, सुप्रिया जग गई, चलो अच्छा है। तो साथियों इसमें इसका मान एक होगा, आ, इसका मान एक बटा रूट पांच दो होगा, साइन शून्य का मान शून्य होता है, साइन साठ का मान रूट तीन बटा दो होता है, हम्म इसका मान वन होता है।
आप कहोगे ये कैसे याद है, ये कैसे याद है, ये याद हो जाता है। अभी मैं बताता हूं, देखो सबको याद हो जाएगा, बिल्कुल टेंशन मत लेना। Sine cos tan sec cosec cot जितने भी होते हैं इनके ना अड़ोसी पड़ोसन सब आ जाएंगे इसी में। देखो कैसे, देखो कैसे, अब जुगाड़ देखो, क्योंकि इंडिया में ना लोग जुगाड़ से ज्यादा चलते हैं। अगर एक लोग की बाइक का पेट्रोल खत्म हो जाता है ना तो पीछे वाले का हाथ पकड़ लेते हैं और गिर्रा ले जाते हैं बिना तेल के। आओ देखो कैसे। हाँ, यहां पर आपको लिखना है साइन, ठीक है, ऊपर आपको लिखना है ऐसे जीरो डिग्री, तीस, पैंतालीस, साठ और नब्बे। और नीचे आपको क्या लिखना है पता है? नीचे आपको कुछ नहीं लिखना है। अब यहाँ इनकी नंबरिंग करना है, ध्यान देना। पहले स्टेप में क्या करना है, तीन स्टेप बताऊंगा, सारे मान एक साथ थोक रेट में आएंगे। थोक रेट जानते हो, जिसमें कोई वस्तु सस्ती मिलती है। नंबर लिखो जीरो वन टू थ्री फोर, ये पहला स्टेप खत्म। दूसरे स्टेप में इन सबको फोर से भाग करोगे। देखो पड़ोसी की बात किया तो लोगों को नहीं समझ में आया, पड़ोसन बोल दिया तो लोग इनकी आत्मा जग गई। हाँ भाई क्यों, ऐसी क्या एनर्जी मिल गई। पहले स्टेप में जीरो से फोर तक गिनती, दूसरे स्टेप में सबको फोर से भाग करना है, हम्म तीसरे स्टेप में इनको सिंप्लीफाई कर लो, जो कुछ तुम कर सको, जो भी आपकी औकात है इसमें कर लो। ये कट जाएंगे वन अपान टू, ये थ्री अपान फोर, ये कट जाएंगे वन। चौथे और लास्ट स्टेप में सबके वर्गमूल कर लेना है, ये सब ठंडे हो जाएंगे और आंसर में बदल जाएंगे। जीरो का वर्गमूल जीरो। अब जिनको वर्गमूल भी नहीं आता है वो जाए गंगा नहा के आए पहले, और आगे क्या कहें उन्हें, हाँ तब आएगा। <clears throat> अब ये क्या हो जाएगा, वन का वर्गमूल वन और फोर का क्या हो जाएगा टू, यानी वन अपान टू। वन का वन अंडर रूट टू बेचारा अटका रह जाएगा, इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं पूरी तरह से। थ्री का वर्गमूल होता नहीं है, मतलब पूर्ण संख्या नहीं होती है, बाकी होने को तो सब कुछ होता है। और ये वन का वन, देखो आ गया थोक रेट में कि नहीं, <clears throat> आ गया कि नहीं। साइन जीरो का मान जीरो, साइन तीस का मान एक बटा दो, साइन पैंतालीस अंश का मान एक बटा रूट दो, साइन साठ अंश का मान रूट तीन बटा दो, साइन नब्बे अंश का मान वन। अगर इसको परीक्षा में करना होगा ना चाचा चाची लोग, एक मिनट के अंदर कर लेना, पीछे साइड रफ वाले में सब याद हो जाएगा, तुम्हें याद करना ही नहीं पड़ेगा। नहीं तो ऐसे बैठ के याद करते हैं पानी पी पी के, साइन तीस एक बटा दो, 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 बीच में कौन आया कमरे में कुछ बोल दिया।
भूल गया सब। पेपर देने जा रहे हैं, रास्ते में याद करते जा रहे हैं, साइन पैंतालीस एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो, एक बटा रूट दो, अब पता चला लड़ गए कहीं जाके, हाथ पैर बटुर गा, टूट टाट गा, सब मान भूल गा। इसलिए क्या करना है, याद नहीं करना है। <clears throat> ठीक है, समझ गए ना, याद मत कर उसे, मतलब इसको। तो अब सभी कर लेंगे ना। हाँ एक चीज और, कॉस वाला नहीं बताया ना, अब लगे हाथ वो भी बता देते हैं भाई, पड़ोसी आ गए तो पड़ोसन ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है, तो कॉस वाला भी लिख लो। एक लोग ये बताओ कि कॉस वाला मान आप लोग निकाल लोगे कि नहीं? कॉस वाला निकाल लोगे जैसे साइन का आ गया कि नहीं? हम्म, निकाल लोगे ना? कमाल के लोग हैं भाई, कितना समझ जाते हैं ये लोग। बस मैंने एक लाइन बोला थोड़ा सा, ये आगे सब जान गए। इसमें क्या करेंगे, फोर से नंबर लिखते हैं, बता देता हूं, सब्र करो सब्र करो। इसमें जीरो से फोर तक लिखे थे ना साइन में, इसमें करेंगे वही क्रम लेकिन उल्टा उल्टा करेंगे ये बस। ये भाई ऐसा काहे कह रहे हो, मैथ बड़ी वफादार है। अब मैथ वाली या मैथ वाला साथ में मिल जाए तो वो हो सकता है जो बोल रहे हो। ज्ञान कभी बेवफा नहीं होता है, हमेशा वफादार होता है, अगर आपने उसे सीखा है प्यार से तब। बाकी तो इस दुनिया में तो नहीं मिलने वाला है। हाँ हाँ हाँ, अभी पिए हैं पिए हैं। ये कौन कह रहा है आप दारू पीते हैं? तुम्हें क्या लग रहा है हमारी शक्ल से? दारू पियेंगे तो जो एक हड्डी का है वो खत्म हो जाएंगे। अब तक लोग श्रद्धांजलि देने आ जाएंगे चैनल पे, देखोगे फिर। क्या किए, फोर से भाग कर दिए। अब इनको हल कर लीजिए। वन आया, थ्री अपान फोर, ये one upon two, one upon four और ये जीरो। अब सभी का वर्गमूल कर देंगे, सभी का स्क्वायर कर देंगे जितने भी हैं इनका। वन आ गया, ये रूट थ्री अपान टू, और ये कितना आएगा one upon under root two, ये वन अपान टू और ये जीरो। देखो सारे मान आ गए ना, यानी आप क्या कह सकते हो, कॉस जीरो का मान जीरो, कॉस तीस अंश का मान रूट तीन बटा दो, कॉस फोर्टी फाइव का मान वन अपान टू मतलब रूट में, कॉस साठ अंश का मान एक बटा दो।
समझ में आया सबका? भैया आ गया सबको समझ में? जैसे जैसे रात बीत रही वैसे वैसे संख्या बढ़ रही है और इसी वजह से मैं क्लास नहीं बंद कर रहा हूं। क्यों, ये जो सब आए हैं ये रात में नींद नहीं आती वही लोग हैं का? हम्म, मुझे लग रहा है कि जो जिनको नींद आने वाली थी वो भाग गए, सो गए दस बजे के बाद। अब ये वो जग रहे हैं जिनको नींद नहीं आती है, ये रात के खिलाड़ी हैं। हो गया? अच्छा ठीक है, साइन कास का आ गया ना, साइन वाला कर लोगे ना आप लोग कि नहीं? अब देखिए साइन और कास का अगर मिल गया तो इन दोनों में बड़ा तगड़ा रिलेशन होता है, पक्का वाला, कि साइन कॉस के माध्यम से साइन का निकल जाता है मान। देखो कैसे, ये tan theta बराबर या tan कुछ भी ले लो तो ये सूत्र होता है। समझ में आया ना? हम्म, आया समझ में? लिख लीजिए। आज अगर मैं आपको एक बात बताऊं ना तो आज मैंने सिर्फ टाइम बिताने की कोशिश किया है कि किसी तरह 45 मिनट हो जाए, लेकिन ये नहीं कि मैं बकैती करके किया हूं, मैं पढ़ाया भी हूं खूब सारा, कहीं ना कहीं से कई कई डिपार्टमेंट में आपको ले चला हूं, टाइम तो एक और नहीं बिताया हूं। देखो अब अगर हमें tan 30 का मान निकालना है, tan 30 का मान निकालना है तो हम साइन 30 और कॉस 30 अंश का मान रख देंगे, tan 30 अंश का मान आ जाएगा। और ये तुम ही लोग बताओगे जो दांत चियार रहे हो बैठ के ना, चल बताओ साइन 30 का मान कितना है? साइन 30 का मान कितना है? ए चाचा लोग ये पानी है, दारू नहीं है। हाँ दारू पी के आएंगे तो ऐसा नहीं बोलेंगे, फिर ऐसा बोलेंगे ओ बता तो पढ़ रहा हो। कुछ लोग होश में रहेंगे, कुछ लोग बेहोश हो जाएंगे। और दूसरी बात ये ना, मेरी आवाजें ऐसे निकलती चाहिए लफार, वो अलग बात है, मतलब अच्छी नहीं निकलती सुंदर वाली। तो साइन तीस अंश का मान एक बटा दो, और ये कॉस तीस क्या होता भैया? कॉस तीस वो होता है जो साइन साठ का होता है, ठीक है, यानी रूट तीन बटा दो। समझ में आया ना? अब जब ये जोड़ी जोड़ीदार वाले एक ऊपर नीचे हो जाते हैं तब क्या होता है मालूम है? ये भी जोड़ी में है, ये भी जोड़ी में है, दोनों जोड़ीदार हैं, तो भैया इनको बगल बगल लिख देते हैं पहले और फिर मल्टीपल लगा देते हैं। अब ये जो ऊपर थे ना वो नीचे हो जाते हैं, जो नीचे थे वो ऊपर हो जाते हैं, यानी ये पलट जाते हैं। तो ये आ, भाई सही से लिख दे यार, दो बटा रूट तीन, समझ में आया ना? हम्म, फिर ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, आ, फाइनल में वन अपान रूट तीन बचेगा, यानी कॉस थर्टी का मान कह सकते हो one upon root three. Vimlesh Raj अभी तो हुई नहीं है, खोज रहे हैं कहीं कोई लायक मिल जाए तो बताना। हम्म, वरना अब तक तो हमें नालायक ही मिले हैं जितने मिले हैं, अब मिले ढेर सारे, ऐसा बात नहीं कि नहीं मिले। परसेंटेज में ही होगा, इधर उधर करके उसी में के बहुत सारे सवाल करवाएंगे, क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंटरेस्टेड टॉपिक है। हाँ, परसेंटेज आप लोग ये बताओ मुझे ध्यान से, प्यार से, अच्छे से कि 1.5 को अगर परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो कितना आएगा, बताइए आखिर कितना आएगा। आकांक्षा गंगवार जी बिल्कुल कमेंट आ रहा है आपका। पूजा मौर्य जी बिल्कुल ठीक है, कमेंट आ रहा है, वेरी गुड। एक बार आप सबको कोशिश करनी है बस, मैं बताऊंगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, डोंट वरी, मैं बता रहा हूँ, बस थोड़ा सब्र बना के रखिए। हम्म, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखना, और हार जाना चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार, सिर्फ एक बार फिर से जीतने की उम्मीद को जिंदा रखना। और अगर आप लोग ये उम्मीद बना के रखते हैं तो फिर क्या कहना। हम्म, चलो, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन। तो ये बताओ, दस रुपया का, अ, तीन रुपया कितना प्रतिशत है, बताइए, जवाब दीजिए। हम्म, शिल्पा केसरवानी जी कमेंट आपका आ रहा है, ठीक है। दो दो क्वेश्चन एक साथ में करेंगे बस, उससे ज्यादा नहीं। हाँ, एक यहाँ भी लिख लो, छोटा सा प्यारा सा नन्हा सा। आ, ये बताओ भैया कि 980 का 18% कितना होगा? क्योंकि डीएलएड यानी बीटीसी जिसका नाम है क्लास टाइटल थंबनेल का, उसमें इसी लेवल के क्वेश्चन है, इससे ज्यादा हाई फाई नहीं है। अगर इससे ज्यादा हाई फाई गए तो गड़बड़। आप लोग जितने प्रश्न मैंने दिए ट्राई करिए। चांदनी यादव जी बिल्कुल ठीक है, कोशिश आप कर रहे हैं, अच्छा है। 1.5 को परसेंटेज में बदलना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 1.5 को लेंगे, पकड़ेंगे, परसेंटेज में चेंज करना है तो पहले इसका दशमलव हटाएंगे तो ये पंद्रह बटा दस हो जाएगा। आपको मैंने बताया था कि अगर परसेंटेज में बदलना है, मतलब प्रतिशत का चिन्ह लगाना है, तो यानी 100 से गुणा करना है, तो इसमें 100 से मल्टीपल हो जाएगा, ये कट जाएगा, बराबर 150% आएगा। कितना आएगा, 150%। सही है गलत? हम्म, सही है भाई, सही है, करेक्ट है। अगर 150% का आप मान निकालोगे तो फिर से 1.5 आ जाएगा। निकाल के देख लेना अगर कोई डाउट लगेगा तो, ठीक है। कब भैया सब चले गए होली खेलने का, मतलब हम ही लोग हमें पगला रहे हैं। कोई बात नहीं है, ये एक बात याद रखना, वो क्या है पता है, परीक्षा जब होती ना तो हर कोई टॉप नहीं करता है, वही लोग करते हैं जो विषम परिस्थितियों में भी पढ़ रहे हैं। जब वो रंगों की होली मना रहे हैं ना, बुआ भतीजा भैया भाभी और देवर भौजाई, उस समय अगर आप लोग पढ़ रहे हो ना <clears throat> तो ये ज़्यादा बेहतर है। <clears throat> बाकी करना चाहिए ये सब भी थोड़ा बहुत, लेकिन 3 दिन पहले से नहीं। चलिए <clears throat> इसको करते हैं। 10 रुपए का 3 रुपए कितना परसेंट है? मैंने कहा था जो आपको दिया रहेगा यानी मेन मुख्य नंबर, हम्म, उसको 100 से मल्टीपल करना है और जो पूर्णांक है जिसमें से टोटल निकालना है उससे भाग कर देना है। बस यही तरीका करना था आपको। हाँ, ये कट जाएगा, दस दाम सौ बराबर दस यानी तीस, यानी 30% आएगा। कितना आएगा? 30%। भाई सिंपल सा है, 10 रुपया का 1 रुपया 10% है, 10 रुपया का 1 रुपया 2 रुपया 20% है, 3 रुपया 30% है, ऐसे ऐसे आप कर सकते हो, ठीक है, बिना कुछ करे ही। अच्छा ही बताओ एक और, आ, 10 रुपए का जो 8 रुपए है वो कितना परसेंट है? करके देखो कितना परसेंट है भाई, हम्म, बताना करके, ठीक है। चलो देखिए साथियों, इसका मान आप बता दीजिए, बहुत हाई फाई नहीं होगा, लेकिन क्वेश्चन आज बहुत सारे होंगे, क्वेश्चन बहुत सारे होंगे आज। मिल जा भाई, मिल जा, मिल जा। एक और बताइए आप लोग, 1 डिग्री सेल्सियस में कितने फ़ारेनहाइट होते हैं? पढ़े हो कि नहीं? हम्म, पढ़े हो? पढ़ाया तो सब हूं मैं। एक वस्तु का मूल्य 1280 रुपए था। एक वस्तु का मूल्य कितना था? 1280 रुपया था। ध्यान से समझना, यदि उसके मूल्य में वृद्धि हो गई, कितना हो गई? 12% की, तो नया मूल्य कितना होगा बताइए। मान लेते हैं कि एक पंखा है, फैन, ठीक है, एक पंखा है जो 1280 रुपए का मिल रहा था। अब ये सब कुछ नया नया जमाना आ गया, नया नया हो गया, 12% महंगा हो गया। अब बताओ वो पंखे का नया मूल्य कितना होगा?
बताइए फटाफट जवाब दीजिए। सुप्रिया, आयुषी राजपूत, उषा मौर्य, देखिए आज लगभग सब भाग गए, आधा से ज्यादा ना। मुझे पता है ये कल भी नहीं पढ़ेंगे, परसों भी नहीं पढ़ेंगे, अब ये सब पढ़ेंगे बीस तारीख के बाद। अठारह को होली मनाएंगे, उन्नीस बीस भी ना ही मानो, इक्कीस से पढ़ेंगे कम से कम। उसके पहले <clears throat> सौ में से दस ही पढ़ेंगे बस। चलो बढ़ते चलते हैं, देखते हैं। ये हो गया। हाँ, नया मूल्य कोई बताया? फिजा खान, ये एक सौ पचास होगा। हम्म, आप लोग टिके हैं, अच्छी बात है। नहीं, रात में होली खेलता नहीं है, कुछ लोग कह रहे हैं रात में होली खेलता है, ऐसी बात नहीं है। जो लोग शहर में रहते हैं, गांव चले गए, अब महीना या पाँच महीना बाद मम्मी से मिले हैं, भैया से मिले हैं, हाँ भौजाई से मिले हैं, तो थोड़ा बातचीत होती, पंचायत होती, थोड़ा मिलते घुलते हैं, तो पढ़ाई लिखाई नहीं करते, कहते हैं हुआ पढ़ती तो का तीर मारत रहू, हियाँ आओ पढ़तिया, नहीं पढ़ते इस वजह से। ठीक है, तो इसका क्या करेंगे साथियों, नया मूल्य के लिए पहले हम बारह सौ अस्सी का बारह परसेंट निकालेंगे, तो बारह बटा सौ। इनको जब कंफर्म हो जाएगा कि कितना होगा उसके बाद उसमें जोड़ देंगे। हम्म, एक जीरो से एक जीरो कट गया, दस से इसको आप भाग कर दीजिए फिलहाल के लिए, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट एट इंटू बारह, क्यों यही होगा ना, कर लीजिए। बारह अट्ठे छियानबे हासिल कितना आया, नौ, आठ दूना सोलह, आठ इक्कम आठ चार बारह, और बारह दूना चौबीस, चौबीस छः तीस, तीन तैंतीस, हासिल आया तीन, बारह एकम बारह तीन पंद्रह, यानी कितना हो जाएगा एक सौ तिरपन रुपये साठ पैसा, एक सौ तिरपन रुपये साठ पैसा। मतलब आप समझ गए, जो बारह सौ अस्सी का पहले पंखा था वो एक सौ तिरपन रुपया साठ पैसा बढ़ जाएगा, महंगा हो जाएगा। तो फाइनल में इसका मूल्य हो जाएगा बारह सौ अस्सी और एक सौ तिरपन में जोड़ देंगे, वन फाइव थ्री साठ पैसा। दुकानदार साठ पैसा भी नहीं छोड़ता है। आठ पाँच तेरह, हासिल एक दो एक तीन एक चार और ये एक, यानी चौदह सौ तैंतीस रुपए का मिलेगा अब वो नया पंखा, अगर हवा लेना ठंडी का गर्मी में तो चौदह सौ तैंतीस रुपए खर्चा करने पड़ेंगे लगभग। हम्म।
हम्म सही बात है, कहेंगे कि राह एक दिन के पढ़ी का होई, छोड़ा। लिख लीजिए, आगे बढ़े। परसेंटेज के हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं ना। हम्म तो ये बताइए का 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 करवाएं, बहुत सारा प्रश्न है, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, पढ़ाएं कितना इसमें से। रोज तो इसी में से पढ़ाते हैं, रोज पढ़ाते हैं, रोज पढ़ाते हैं, रोज पढ़ाते हैं। चलो एक और बताओ। हाँ इसका तो आप लोगों ने बताया नहीं, पहले ये बताओ, इसको बताइए। 980 का जो परसेंटेज वाला था उसको बताइए, फिर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद अब पहले चैप्टर से चलेंगे, देखेंगे क्या क्या रिवीजन करने लायक है, उसमें से देखते हैं। ठीक है। आ, Maya ji good evening, good evening भैया। मोहित कुमार, निरंजन जी गुड इवनिंग। अभी अभी जागे हो ना आप लोग? ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो मैंने क्या पूछा था अभी, एक छोटा सा कुछ और पूछा था ना, जो पूछा था उसको जाने दो। लास्ट वाला चैप्टर जो है उसका नाम क्या है पता है? कोण ओण पर आधारित है, आयत त्रिभुज यही सब है इसमें। रामा देवी नंबर चल रहा है नीचे स्क्रीन पर, उस पर दिन में संपर्क करिए, दिन में संपर्क करिए। बताइए, पहला 360, दूसरा 276, तीसरा 180, चौथा है 91। इसमें बृहत कोण कौन है भाई? बृहत कोण कौन सा है और उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जवाब दीजिए, क्या बोलते हैं? 980 का 18% इसको कर देते हैं। 980 गुणे अठारह, सौ से भाग करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कट गया। इसको आप क्या करोगे, काट के थोड़ा छोटा कर लो, दो पंचे दस, दो नौ अठारह। हम्म भाग तो करना ही पड़ेगा, दशमलव में आएगा जो भी आएगा, लेकिन ये करना मैंने थोड़ा मुश्किल कर लिया, मुझे ऐसा लग रहा है। हाँ महंगा कर लिया का इसे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दिक्कत लग रही है मुझे। एक मिनट रुको, इसको ऐसे नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये थोड़ा फंस सकता है।
देखो भाई 980 ठीक है, 18 बटा सौ किया ये भी ठीक है, एक जीरो से एक जीरो कट गया ये भी ठीक है। अब आपको एक काम करना है, इनको भाग दे लेना है, तो ये 9.8 आ जाएगा इंटू अठारह, अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, क्योंकि आठ अठाई चौंसठ हासिल छः आठ एकम आठ छः चौदह, तो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस हासिल आया चौदह, और अठारह नवैया एक सौ बहत्तर होता है, नौ अठे बहत्तर और नौ एक कम नौ, नौ सात अठारह नवैया एक सौ बासठ होता है, बहत्तर होता है, बासठ होता है, ठीक है। बासठ और चौवालीस छः दो आठ, मतलब चार दो छः भाई सात, छिहत्तर, एक अंक पर दशमलव। नौ सौ अस्सी का अठारह परसेंट छिहत्तर रुपये चालीस पैसा, सही है गलत जा रहा भाई? चांदनी यादव ठीक है, बहुत अच्छे। आ, शिल्पा केसरवानी वेरी गुड। बृहत कोण को रिफ्लेक्स एंगल बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Reflex angle. तो साथियों 980 का 18 परसेंट जो है वो छिहत्तर रुपये चालीस पैसा होगा। कितना होगा? छिहत्तर रुपया चालीस पैसा होगा। समझ पाए ना? ये भी आसान नहीं था, थोड़ा सा दिमाग इसमें भी दौड़ाना पड़ा, नहीं तो ये ऐसे आने वाला नहीं था बहुत ज्यादा। इसका बी नंबर ऑप्शन सही है। कौन सा सही है? बी नंबर सही है। वंशिका कुशवाहा जी वेरी गुड, बहुत अच्छे। अच्छा ए वाला क्या है? अगर इसमें बी वाला सही है तो जो ए वाला है उसको कौन सा कोण बोलते हैं बताइए? एकदम रट डालिए, एकदम चाट डालिए कि भूलना ना रहे परीक्षा में, एग्जाम में भूलना ना रहे। पीहू हाँ ठीक है, बहुत अच्छे। 180 का इसको क्या बोलते हैं? 180 कौन सा एंगल है? अरे बोलो, काहे शर्मा रहे हो? अरे गलत है बोलो, सही है बोलो, कुछ ना कुछ बोलो ना। 91 कौन सा कोण है? बहुत अच्छे, ये संपूर्ण कोण है जिसे कंप्लीट एंगल बोलते हैं। कंप्लीट एंगल एक ही होता है 360 का बस। इसे बृहत कोण बोलते हैं, बृहत कोण भी ढेर सारे होते हैं। 180 अंश को रिजु कोण बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल बोलते हैं, ये भी एक ही होता है। हाँ नए नोखे का एक ही है, बाकी दूसरा नहीं। 91 क्या है? अधिक कोण है। हाँ ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। तो ये आप सभी जानते हो ना। हम्म वैसे आज पढ़ाने का मन नहीं था कि लोग जुड़ नहीं रहे, संख्या बहुत कम है, फिर भी कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत करवा ही देते हैं। आए ही हो आप लोग बड़े उम्मीद से तो। हम्म अच्छा ये बताओ भैया, अगर दो लाइन है इसे दौड़ रही है, हाँ एक इधर के जा रही, एक इधर के जा रही, तो इनको किस तरह की रेखा बोलते हैं?
कौन सी रेखा बोलते हैं? नहीं नहीं शर्माना नहीं, कुछ ना कुछ तो पढ़ाया जाएगा। और ये एक हो गया, एक ये ये इधर को जा रही है और ये इसके तरफ को आ रही है, इसको कौन सी प्रकार की रेखा बोलते हैं? हम्म बताइए। और एक और देखिए, ये ऐसे जा रही है, ऐसे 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 ऐसे, इसको कौन सी रेखा बोलते हैं? सबसे पहला अगर जवाब किसी ने दिया तो प्रियंका ठाकुर का आया है और नेहा वर्मा का दूसरे नंबर पर है, फिजा खान तीसरे पर है। कोई तो समांतर लिखा है, कोई समांतत लिखा है। इस समांतत कौन से शैतान का नया नाम है भैया? हम्म पैरेलल बोल दीजिए इंग्लिश में, पैरेलल यानी समांतर। जैसे रेल की पटरी होती ना बगल बगल, छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ, कभी साथ छोड़ती रेल की पटरी? नहीं ना। रेल की पटरी जब साथ छोड़ देती है ना तो सैकड़ों लोग साथ छोड़ देते हैं फिर, पता सही है ना? कहीं देखे हो रेल की पटरी अगर डिस्टर्ब हो गई, जो दोनों साथ साथ चल रही है, ट्रेन हादसे होते हैं तो सैकड़ों लोग बिछड़ जाते हैं अपनों अपनों से, भगवान ना करे ऐसा हो कभी। तो इस तरह की रेखाओं को क्या बोलते हैं? इन्हें समांतर रेखा बोलते हैं, पैरेलल लाइन बोलते हैं। और इस तरह की चीज देखने को कहाँ और मिलती है? सीढ़ी में मिलती है। अरे वो देखे नहीं हम गरीब लोग के यहाँ बांस वाली सीढ़ी लगी रहती है, नीम के पेड़ पे चढ़ के दतुइन तोड़ लाते हैं, क्योंकि जो लोग बड़े हम जैसे कमजोर रहते हैं वो लोग पेड़ पे ऐसे नहीं चढ़ते। मतलब जब छोटे थे तब की बात बता रहे हैं, अब तो काम ही नहीं लगता है। और क्या, उससे लोग छत पे भी चढ़ते हैं सीढ़ी से ना, लेकिन अगर उसमें भी सीढ़ी के डंडे साथ छोड़ दिए ना तो टांग भी साथ छोड़ देती है, है ना, एक टूट जाती है एक बची रहती है, बताओ होता है ना उसमें भी। तो भैया ये साथ छोड़ना बड़ा घातक होता है। अगर आप भी इसी तरह से किसी के साथ समांतर चल रहे हो, अगर उसका साथ छोड़ते हो तो उसका भी यही हाल होता है। समझ गए ना? अब मैं क्या क्या बोला समझ गए, सब समझ गए। चलो, तो इसे क्या बोलते हैं? पैरेलल लाइन बोलते हैं। इतने सारे एग्जाम्पल याद रखना, ये खुद नहीं भूलेगी। इसको क्या बोलते हैं? इसको लंबवत रेखा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लंबवत रेखा बोलते हैं, परपेंडिकुलर लाइन। दिख रहा हूं क्या मैं? परपेंडिकुलर लाइन बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं? ये कोई चित्र बन गया हो तो ये मत कहना कि अच्छा बनायो गंदा बनायो। इसका नाम बताओ आप लोग भाई।
लंबवत, बहुत अच्छे पास, वेरी गुड भाई, Paras, Ratna Sonkar, Priyanka very good. इसको कर्व बोलते हैं इंग्लिश में। अच्छा ये इंग्लिश में तो बोलते हैं कर्व ना, हिंदी में वक्र बोलते हैं। ये हिंदी इंग्लिश का बड़ा लोचा है, हम लोग बोलते हैं इंग्लिश से, कहते हैं हमें इंग्लिश नहीं आती है। जैसे आपने सुना होगा, आ, कहते हैं ना ये हमारा कमर्शियल फ्लैट है, ये बिजली हमारे यहाँ जो कनेक्शन है कमर्शियल है, सुने ना ऐसा, ये वाहन कमर्शियल है, लेकिन उनको इंग्लिश नहीं आती, इंग्लिश नहीं आती। और कमर्शियल का हिंदी जानते हो? व्यावसायिक होता है, मालूम है, लेकिन कोई व्यावसायिक नहीं बोलता है। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जो हम लोग इंग्लिश में ही यूज करते हैं, इंग्लिश में ही समझते हैं। जैसे सीबीएसई वाला बच्चा होता है ना, छोटके से, ये क्या है बेटा, ये क्या है, ये क्या है, ये पेन है, पेन है, पेन है, वो कलम नहीं जानता है। आ, पानी पीना है, वाटर वाटर वाटर, वो वाटर ही जानता है कहाँ वाटर पीते हैं। तो ऐसे बहुत सारे वर्ड हैं, बहुत सारी वस्तुएं हैं जिनको लोग इंग्लिश में ही समझते हैं, हिंदी में नहीं जानते। तो वैसे क्या है भैया, ये क्या है, ये कर्व है, कर्व अक्सर लोग जानते हैं। कमर्शियल और पर्सनल, पर्सनल हमारे समझ से नहीं, घरेलू बोलते हैं हिंदी में, है ना। ये वक्र रेखा है, लेकिन इसमें दोनों में अंतर भी है। एक मिनट रुको भाई, एक मिनट, एक मिनट, अभी कुछ और चीज दिखा रहे हैं, उसको छोड़ो। अ, तुम लोग बड़े खराब टाइप के हो, बकैती ज्यादा कर लेते हो, ये नहीं कहते हो चुप रहो। चलो ये देखो, इनको देखो, देखो ये यहाँ पे आके जुड़े हैं, इनको भी देखो, इन दोनों में क्या अंतर है, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। अब ये मत कहना है कि ये थोड़ा मोटा हो गया है खा पी के, ये थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, मतलब काम दोनों का एक है, चीज एक है, बस इनमें अंतर थोड़ा सा है। वो बताओ मैथ की भाषा में क्या अंतर है, अपनी भाषा में मत बताना। देखिए कर्व जो होता है वो दो तरह का होता है, वक्र दो प्रकार का होता है, एक क्लोज्ड होता है, एक ओपन होता है। जैसे देखिए कुछ लोग का मुंह होता है जो कुछ लोगों का बंद होता है, कुछ लोग का जन्मजात खुला ही होता है। जैसे जिसके दांत बराबर ना रहे उसका मुंह बंद नहीं होता है ना, जैसे मेरा, और इन लोग का जो लोग दांत निकाल रहे हैं, और जिसके दांत बराबर होते हैं वो क्या होता है, उसका क्लोज्ड फिगर होता है, बंद हो जाता है। हम्म, हाँ, इसको क्लोज्ड बोलेंगे वक्र, या बंद वक्र बोलेंगे। इसको ओपन कर्व बोलेंगे, या ए भाई ये है बंद, ये ये ओपन वाला है, ठीक है, समझ गए ना।
हम्म क्लोज ओपन, ठीक है मानवेंद्र जी, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अच्छा ठीक है, ए भाई इधर आओ सब लोग, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। ये बड़ा खतरनाक चीज है, ये ऐसा जगह है ना जहां से सब जा रहे हैं, ये सार्वजनिक प्लेस है, इसको क्या बोलेंगे ये? ए रुक जा, चलो इतने लोग को जाने दो, बहुत है, नहीं एक को और गुजारो इसमें से, ये लो। इस पॉइंट को क्या बोलेंगे? मान लो इसको मैंने ओ लिख दिया तो इसे क्या बोलेंगे मैथ की भाषा में? जवाब दीजिए। मोहम्मद खालिद, कुछ समझ में आ रहा है? केवल मुंह पर लाए जा रहे हो। हम्म चलो जल्दी से बताओ आप लोग, कितना आएगा, मतलब क्या नाम बोलेंगे इसको ये बताओ, और इंग्लिश क्या होगा इसका? तिड़िया कुड़िया नहीं है ये, मैं रेखा थोड़ी पूछ रहा हूं, मैं वो जगह पूछा हूं जहां पर ये सब आके एक दूसरे को छेद छेद के निकल जा रहे हैं, वो जगह पूछा हूं। इसका कोई जवाब दिया? सेंटर केंद्र, नहीं नहीं नहीं, सेंटर केंद्र नहीं, कुछ और। ये वृत्त नहीं है कि वहां केंद्र बन रहा है। अनुपम, मतलब मैं जो पूछना चाहता हूं तुम लोग की अकल वहां तक जा ही नहीं रही, मैं क्या करूं फिर? हाँ ठीक है, जो लोग बिंदु बोल रहे हैं वो सही है, लेकिन किस प्रकार की बिंदु है वो? केंद्र वेंद्र नहीं, ये बिंदु है, पॉइंट है, ठीक है, लेकिन किस प्रकार का पॉइंट है? ऐसी स्थिति में इसे कौन सा पॉइंट बोलेंगे? ए भाई तेल पानी मत लिखो, ठीक ना, तेल नोन नहीं है, तलखंड है, एकदम बैल के बैले का बताई। इंटरसेक्टिंग पॉइंट बोलते हैं, प्रतिच्छेदन बिंदु, जहां पर एक से अधिक रेखाएं आकर के एक दूसरे को फाड़ती काटती निकल जाएं, वो प्रतिच्छेदन बिंदु होता है। एक से अधिक रेखाएं हो, ठीक है, क्या बोलेंगे? प्रतिच्छेदन बिंदु बोलेंगे। क्या बोलेंगे? प्रतिच्छेदन बिंदु। समझ में आया? आगे चलिए, एक चीज और बताओ, रुक जाओ थोड़ा सा, समझना, ये समझना, अगर दो रेखा ऐसे गई है तो इन रेखाओं को क्या बोलेंगे?
इन रेखाओं को क्या बोलेंगे? और ये रेखाएं किस प्रकार की रेखाएं कहलाएंगी ये भी बता दो। अभी तक तो बिंदु की बात हो गई, अब रेखाओं के बारे में बताओ। देखिए मैं पॉइंट बता रहा हूं, मतलब मतलब की चीज सुनते चलिए। अगर आपको पढ़ना है, परीक्षा देना है, याद करके रखना, हंसी मजाक में थोड़ा थोड़ा होता रहेगा और याद भी हो जाएगा। साथियों यहाँ पर एक चीज ध्यान देना, ये बिंदु तो प्रतिच्छेदन बिंदु है, और ये जो रेखाएं हैं वो क्या कहलाती हैं पता है? जब एक ही तल में स्थित वह सभी रेखाएं जो एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेदित हों, एक ही तल में स्थित वह सभी रेखाएं जो एक ही बिंदु पर प्रतिच्छेदित हों, ऐसी रेखाएं संगामी रेखाएं या कंकरिंग रेखाएं कहलाती हैं, कंकरिंग लाइन। समझ में आया? और ये प्रतिच्छेदी रेखाएं कहलाती हैं। प्रतिच्छेदी रेखाएं में सिर्फ दो ही रेखाएं होती हैं, अगर चार पांच इकट्ठा हो गई तो संगामी रेखाएं बन जाती हैं। ठीक है, ऐसा ही मुझे अब तक ज्ञात हुआ है। और जो तिर्यक रेखा वाले हैं ना, तिर्यक रेखा हवा में नहीं चलती है, हवा में नहीं चलती, उसके लिए कोई बेस होता है, आ, कोई आधार होता है, उस पर चलती है तिर्यक रेखा। ठीक है, हर जगह मैथ क्यों आ जाती है? मैथ ना ये जिंदगी नहीं छोड़ती है। जब इंसान पैदा होता है ना, मतलब आपके जमाने में, हम लोग तो जिस जमाने के हैं उस जमाने में ना तो मोबाइल रहता था, ना मम्मी को इंटरनेट चलाना आता था कि फेसबुक पर डाल दें न्यू बेबी आ गया, हाँ, और ना फेसबुक का नाम है पता था उन्हें, आज तक भी नहीं पता है। तो हम लोग का तो ओरिजिनल वाला डेट ऑफ बर्थ मालूम है नहीं है। बाकी आजकल लोग तब से डेट ऑफ बर्थ मान समझने लगते हैं जब से वो जान जाते हैं कि हाँ भाई आएगा, समझ रहे हो? तो मैथ जब से इंसान पैदा होता है तब से पीछा नहीं छोड़ती है, और जब मर भी जाता है खुदा ना खास्ता कभी, तब भी मृत्यु प्रमाण पत्र लगाना पड़ता है हर जगह डिपार्टमेंट में कि भाई गए, छुट्टी दो अब। हम्म, तो ये मैथ से पीछा नहीं छूटने वाला। जो लोग सोच रहे हैं कि ये math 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 नहीं पढ़ेंगे काम चल जाएगा, अरे आलू नून धनिया खरीदने जाओगे, अठहत्तर रुपए का सामान लिए, सौ की नोट दिए, दुकानदार तुमको बीस रुपए दे के लौटा दिया, तब बताओ तब क्या करोगे? अठहत्तर रुपए का सामान लिए हो, सौ रुपए का नोट दिए, बीस रुपए लौटाया, तुम जोड़े ना पाए तो तब तक जब तक जोड़ोगे ऐसे ऐसे करके तब तक अगला दुकानदार कहेगा अरे हटो, भीड़ लगाए खड़े हो। हाँ, और दिखने में स्मार्ट दिखोगे, पढ़े लिखे, बेइज्जती महसूस होगी, जोड़ोगे भी नहीं, भाग जाओगे। इसलिए पढ़ लो। ये रेखा जो इसका नाम है ए बी, इस रेखा को क्या बोलते हैं बताइए, क्या बोलते हैं इस रेखा को?
अभी जो लोग तिर्यक रेखाएं बोल रहे थे, इसको तिर्यक रेखा बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? इसको तिर्यक रेखा बोलते हैं, जिसे इंग्लिश बड़ी खतरनाक होती है। इसकी रुक जाओ देख लें कहाँ लिखा है, डायगोनल लाइन। क्या बोलते हैं? डायगोनल लाइन, ठीक है। दीपू जी आज ही बेइज्जती हुई है, बिल्कुल टेंशन मत लेना यार, अब दोबारा बेइज्जती नहीं होगी। हाँ दोबारा बेइज्जती नहीं होगी। अब कहीं अपना वाली या अपनी वाली के पास कहीं गए हो घूमने टहलने, हम्म, और उसके सामने तुमने कोई चीज खरीदा, मान लो दो सौ बहत्तर रुपया का पाँच सौ की नोट दिया, अब दुकानदार तुमको दो सौ दस रुपया लौटा के भेज दिया, और तुम बेइज्जती के मारा जोड़ोगे भी नहीं, जोड़ोगे तो कह गया अरे इतना कंजूस है, पाँच पाँच रुपए का हिसाब कर रहे हैं, और वो भले अपना एक रुपया ना खर्चा करे, समझ रहे हो ना। इसलिए पढ़े लिखे रहोगे तो एक के बार में खोपड़ी काम कर जाएगी कि भाई इतना लौटाएगा, हाँ उतना लौटाएगा, नहीं लौटाया तो बोल सकते हो, लेकिन इसके लिए आपका कैलकुलेशन तो तेज रहना चाहिए ना, नहीं तो पता चला कि रुपया भी गया और साथ वाली भी गई, तब तो और गड़बड़ होगा। हो गया ना। ये इसलिए बोल रहे हैं कि पढ़ लीजिए, मैथ पढ़ लीजिए, मैथ पढ़ लीजिए। और हाँ एक चीज और बताते हैं इसी में, ये तो आप लोग जान गए, होली के मौके पर जिनको ये सब बेइज्जती नहीं महसूस करनी है उन्हें क्या करना है, तेईस मार्च से एक नया बैच शुरू हो रहा है जिसकी ज्वाइनिंग आपकी चौदह तारीख से शुरू हो गई है। आप PVR study app download करके आज ही जाके ज्वाइन कर लें। इसमें पूरा साल भर के लिए ये कंप्लीट कोर्स मात्र फाइव हंड्रेड में मिल रहा है, पूरे एक साल के लिए। समझ लो, एक बार पढ़ लिए ना, जिंदगी भर बेइज्जती नहीं होगी। और पाँच सौ तो वैसे भी कहीं ना कहीं खर्चा कर दोगे इधर का उधर दो चार रोज में, हम्म, लेकिन इसमें जिंदगी सुधर जाएगी। तो पैसा हमेशा अपना ज्ञान बढ़ाने में लगाना चाहिए, समझ रहे हो ना। चट्टा पट्टा खाए चार दिन में खत्म कर दोगे, कुछ नहीं होने वाला है। एक बार पढ़ लोगे ना बहुत कुछ होगा। अगर आप चाहते हैं तो इसे ले सकते हैं, नीचे नंबर चल रहे हैं उन पे संपर्क करके, या फिर PVR study app download करके अपने से ही जाके ले सकते हैं, खुद ही मत संपर्क करिए नंबर पे। आगे चलिए, अगला सवाल का जवाब दीजिए, अगला सवाल का जवाब दीजिए। ये बताइए, ये देख रहे हो क्या है, देख रहे हो ना? हाँ बिल्कुल सही बोल रहे हो, पढ़ोगे नहीं तो धन और धर्म दोनों से जाओगे। ये पॉइंट पे क्या बोलते हैं इसे? अभी कुछ लोग इसको अंडा समझ रहे होंगे, कुछ लोग आलू समझ रहे होंगे, ये मैथ की भाषा में वृत्त कहा जाता है। हाँ, इस पॉइंट को क्या बोलते हैं बता दो पहले तो, लगभग सबको मालूम है। अच्छा, ये जो किनारे किनारे ये किनारी है इसको क्या बोलते हैं? ये जहां मेरी कलम जा रही, इसको बोलते हैं केंद्र। क्या बोलते हैं? केंद्र। और ये किनारे किनारे को क्या बोलते हैं? परिधि बोलते हैं, सरकमफ्रेंस। अच्छा, जो ये लाइन मैंने खींचा ये क्या है? अगर इसका नाम ओ बी रख दिया जाए, ओ बी को क्या बोलेंगे? क्या है ये लाइन ओ बी? अच्छा, ओ बी तो तुम जान गए, अब ओ ए बताओ ये क्या है, इसे क्या बोलेंगे? देखो भाई, लाइट में दिन रात देखते देखते ना मेरी आंख में दो तीन लाल लाल रेखाएं बनी हुई हैं। पिछले बार गए थे तो मम्मी बोल रही थी, हमने कहा कुछ नहीं दिखाई पड़ता है अभी, टेंशन मत लीजिए। कह रही थी नहीं, बड़ा लापरवाह हो जाता है। और एक में एक जगह काला काला बिंदु टाइप दिखता है, हमें लगता है ये लाइट है, ये लाइट, ये जब से आंख खुलती ना इसी स्क्रीन पे रहती है जब तक बंद ना हो जाए। तो आप लोग भी अगर फोन यूज करते हैं ज़्यादा तो थोड़ा चश्मा वश्मा लगाए रहें। इन्हें त्रिज्या बोलते हैं, रेडियस, इनको भी रेडियस बोलते हैं, और इनको भी रेडियस ही बोलेंगे, इनको भी रेडियस बोलेंगे, इनको भी रेडियस बोलेंगे, इनको भी बोलेंगे, इनको भी बोलेंगे। मतलब कोई भी रेखा अगर आप इस तरह से खींचते हो तो उसे क्या बोलते हैं? जो केंद्र से होके परिधि को मिलाए वो त्रिज्या कहलाती है। आप एक वृत्त में अनंत त्रिज्या खींच सकते हो, अनंत खींच सकते हो, इसकी कोई लिमिट नहीं है। ठीक है, हम आपको डीएलएड का फ़र्स्ट सेमेस्टर पढ़ा रहे हैं तो इसमें हमें सब कुछ पढ़ाना ही पड़ेगा, सब कुछ पढ़ाना पड़ेगा, वो भी उतना लिमिट में, ज़्यादा हाई फाई नहीं। हम्म, आइए सुनिए एक चीज़ और, एक ये रेखा है पी क्यू, अगर इसको मैंने बीच से काट दिया, इतना निकाल लिया, हम्म, मान लो ए और बी लिख दिया, तो ये ए बी जो रेखा है वो क्या कहलाएगी बताइए? हम्म, क्या कहलाएगी? पहले ये रेखा थी पूरी पूरी, इसको बीच से काट दिया तो क्या कहलाएगी बोलिए? आप सबको मालूम होगा, नहीं मालूम होगा तो मैं बता देता हूँ इसे आ, क्या बोलते हैं, सेमी सेगमेंट ऐसे कुछ बोलते हैं का, हिंदी में जान लो रेखा खंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेखा खंड बोलते हैं। ठीक है, लाइन सेगमेंट। क्या बोलते हैं? लाइन सेगमेंट बोलते हैं। ठीक है, समझ गए ना?